हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि अब हमारे एग्जामिनेशन में बहुत कम ही टाइम बचा है, कुछ ही घंटे बस बचे हैं। उसी को ध्यान में रखते हुए दोस्तों मैं आज आप लोगों के लिए CrPC लेकर के आ रहा हूं, जो कि इंडेक्स पॉइंट ऑफ व्यू से मैं इसको पढ़ने वाला हूं, इसको आपको समझाने वाला हूं, जिससे कि आपका सुपरफास्ट तरीके से रिविजन हो सकता है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि मैंने IPC का बनाया हो, बनाया हूँ, वो भी आप देखे होंगे, जो कि वो भी इंडेक्स पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बताया है, और साथ साथ में जो रेलेवेंट CASE LAW है जो हमारे एग्जामिनेशन में अक्सर पूछे जाते हैं उनसे रिलेटेड मैं सभी चा-, सभी चीज़ों को उसमें मैं बनाया हूं और बताया हूं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आप लोग उसको देख लिए होंगे। देखिए आज हम इसको स्टार्ट करते हैं, बिना देर किए हम इसको स्टार्ट करते हैं। ये जो आज का सेशन होगा दोस्तों हमारा, ये क्रिमिनल प्रोसीजर कोड होगा 1973 का, मीन्स कि CrPC का ये कोड होगा, और इसी CrPC के कोड को आज हम इसको डिकोड करने जा रहे हैं, जो कि ये BARE act सेंट्रिक होगा, और इसमें जहां जरूरत लगेगा वहीं पे मैं आपको CASE LAW बताऊंगा, जहां जरूरत लगेगा, जहां हमारे एग्जामिनेशन में जहां से क्वेश्चन आता है वहां पे मैं थोड़ा सा टाइम लूंगा, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि मैं वही फैक्ट को डील करूं जिससे आपका नंबर गेन हो, बाकी कुछ नहीं। सेक्शन से यहाँ पे जैसे ये सभी चीज़ यहाँ पे शो हो रहा है, सभी के सभी सेक्शन है। अब हम लोग चैप्टर फर्स्ट प्रिलिमिनरी को देखेंगे। इसमें जो सेक्शन फर्स्ट है हमारा, short title extent and commencement की बात करता है। दोस्तों हम जितना भी एक्ट पढ़ते हैं सब में हमको ये देखने के लिए मिलता है, क्या देखने के लिए मिलता है, short title extent and commencement ये देखने को अक्सर मिलता है। हम लोग CPC पढ़ें, CrPC पढ़ें, IPC पढ़ें, इंडियन एविडेंस एक्ट पढ़ें, मीन्स कि जो भी हम लोग पढ़ते हैं बस एक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को छोड़ करके उसका short title extent and commencement सबसे लास्ट में दिया है, वो लास्ट आर्टिकल उसका दिया 393 और 394 में प्रोवाइड किया, लेकिन इन सभी चीज़ों का सबसे आगे ही देता है short title extent and commencement की बात करते हैं। दोस्तों जो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है डेफिनेशन क्लॉज, क्योंकि हमारे डेफिनेशन क्लॉज से क्वेश्चन बनता है और इस डेफिनेशन क्लॉज को छोड़ना खतरे से खाली नहीं है, तो हम इस डेफिनेशन क्लॉज को हम आपके सामने जो इंपॉर्टेंट है, जो हमारे एग्जामिनेशन में आएगा, हम उसको डिकोड करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है बेलेबल ऑफेंस। बेलेबल ऑफेंस क्या होता है दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप पढ़े होंगे, और जब साथ में आप हमारे ये रिवीजन कर रहे हैं BARE act से, इंडेक्स पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप अपना BARE act ओपन किए रहे, जिससे कि आपको कोरिलेट करने में आसानी होगी। तो सेक्शन 2 में जब हमारा जो पहला है, जिसमें टू ए में बेलेबल के ऑफेंस के बारे में बताएगा। बेलेबल ऑफेंस क्या होता है, जो शेड्यूल फर्स्ट में शो किया रहता है। अब शेड्यूल हम आपके सामने बना दे रहे हैं। शेड्यूल क्या होता है इसका देखिए, सौ, आप शॉर्टकट ले लीजिए, एस ओ पी सॉप सी बी टी, यही हमारा शेड्यूल फर्स्ट का जो है, इसमें एक शेड्यूल दिया है, उस शेड्यूल फर्स्ट का यही हमारे पास शॉर्टकट है। एक में यस से हो जाता है सेक्शन, यहाँ पे सेक्शन की बात करते हैं, ओ से हो जाता है दोस्तों ऑफेंस की बात करते हैं, पी से पनिशमेंट की बात करते हैं, किसकी पनिशमेंट की, आईपीसी में जो पनिशमेंट दिया है उसके पनिशमेंट की। सी से हमारा दोस्तों यहाँ पे हो जा रहा है कॉग्निजेबल के बारे में बात कर रहा है कि क्या कौन सा मामला कॉग्निजेबल ऑफेंस है, कौन सा कॉग्निजेबल नहीं है। बी से हमारा बेलेबल मामला हो जा रहा है, कौन सा मामला यहाँ पे बेलेबल है। और टी से ट्राइबल बाई विच कोर्ट हो जा रहा है। तो ये हमारा फर्स्ट शेड्यूल होगा। यहाँ से क्वेश्चन भर भर के पूछे जाते हैं कि हाँ इसमें से ये बताइए कि हाँ फिफ्थ नंबर कॉलम में किस चीज़ के बारे में डिफाइन किया गया। तो आपके पास जब ये शॉर्टकट रहेगा S O S O P C B T का, तो आप शेड्यूल फर्स्ट को आराम से वहाँ पे डिकोड करके और अपना एग्जामिनेशन में अच्छा नंबर यहाँ से गेन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो आ रहा था टू ए में बेलेबल ऑफेंस के बारे में डिफाइन किया गया। दोस्तों अब यहाँ से देखते हैं टू बी में, टू बी में क्या दिया है, चार्ज दिया। देखिए हम आपके लिए वही बेयर एक्ट ही खोल देते हैं, एक मिनट थोड़ा सा टाइम दीजिए जिससे कि आपको थोड़ा सा और अच्छा से समझ में आए। देखिए पहले में तो शॉर्ट टाइटल एक्सटेंट कमेंसमेंट आपने देख लिया। डेफिनेशन क्लॉजेज में, डेफिनेशन क्लॉजेज की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे बेलेबल ऑफेंसेस की बात करता है। वो बेलेबल ऑफेंस कौन सा ऑफेंस होता है जो फर्स्ट शेड्यूल में डिफाइन किया गया। अब शेड्यूल जब आप खोलेंगे तो वही चीज दिखेगा आपको, S O P C B T जो मैंने शॉर्टकट में बताया है, section offence punishment cognizable non cognizable bailable non bailable triable by which court, यही आपको देखने के लिए मिलेगा। और यही बात बताया जा रहा है फर्स्ट शेड्यूल में। टू ए में ये बात बता दिया गया। अब टू में बी में हमारे पास क्या आ जाता है दोस्तों, चार्ज आ जाता है। अब चार्ज क्या होता है, किसको हम चार्ज कहते हैं, तो चार्ज दोस्तों हमको सेक्शन मीन्स की चैप्टर नंबर 17 में जब हम सीआरपीसी का चैप्टर नंबर 17 पढ़ेंगे तो वहाँ पे हमें चार्ज के बारे में डिफाइन किया गया कि चार्ज क्या होता है। बेसिकली अगर हम इसका रेंज देखना चाहेंगे तो सेक्शन नंबर 211 से लेकर के और 224 के बीच में चार्ज फॉल करता है। 211 से लेकर के 224 के बीच में चार्ज फॉल करता है। तो चार्ज का मतलब होता है content of heads of charges की बात करता है। मींस कि एक आदमी के ऊपर कितने प्रकार के चार्जेस लगे हैं, कौन-कौन से चार्जेस लगे हैं, उसी के बारे में टू बी हमारा बात कर रहा है, जो कि हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। आपसे कभी रेंज भी पूछ सकता है कि चैप्टर किस चैप्टर में चार्ज के बारे में डिफाइन किया गया, तो चार्ज चैप्टर 17 में डिफाइन किया गया है। रेंज क्या है चार्ज का, तो 200 सेक्शन नंबर 211 से लेकर के 224 में हमारा चार्ज को डिफाइन किया गया। ये यहाँ से आपने देख लिया। अब थर्ड हमारे पास आ जाता है कॉग्निजेबल ऑफेंसेस। अब कॉग्निजेबल ऑफेंसेस किसको कहते हैं, अब जो नॉन सीरियस ऑफेंसेस होता है उसको कॉग्नि जो जो सीरियस ऑफेंसेस होता है वो उसको हम लोग क्या कहते हैं, जिस जो सीरियस नेचर का ऑफेंसेस होता है उसको हम लोग कॉग्निजेबल ऑफेंसेस कहते हैं। मीन्स कि संज्ञेय अपराध कहते हैं, जिसमें पुलिस क्या करती है, संज्ञेय लेती है। ऐसे अपराध के मामले में देखिए हम इसको बेयर एक्ट से आपको बता दे रहे हैं। Means an offence for which any cognizable cases means a cases in which a police officer may in accordance with the first schedule or under any other law for the time being in force arrest without warrant. इसमें अरेस्ट कर सकती है पुलिस आपको बिना वारंट के। यही कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के बारे में बात कर रहा है। टू सी में कॉग्निजेबल ऑफेंस हो गया। हम टू डी की हम बात करते हैं जिसमें कंप्लेंट के बारे में बात की जाती है। तो कंप्लेंट किसको की जाती है, तो दोस्तों कंप्लेंट दो जगह से हो, दो तरह से हो पाती है। इसको हम डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन में आपको बता देते हैं। जो कंप्लेंट की बात कर रहा है, यहाँ पे कंप्लेंट हम लिख लेते हैं। कंप्लेंट को दो तरह में हमने डिफाइन किया है। इसको यहाँ पे पहले ले लेते हैं सेक्शन 156 के सब क्लॉज थ्री को हम ले लेते हैं। दोस्तों हमें कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को कवर करना है जिससे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा नंबर इसमें गेन कर सके अगर क्वेश्चन आता है। और फिर यहाँ पे सेक्शन नंबर 200 हम लोग ले लेते हैं। तो जैसे ही हमारा एक्सप्रेस प्रोविजन दिया है, एक्सप्रेस डिम्ड दिया है कि अगर हम कोई भी एफ I R दर्ज लॉन्च करवाने जाते हैं सेक्शन नंबर 154 में, अगर हमारे एफ I R को नहीं लॉन्च किया जा रहा है तो हम क्या करेंगे, हम उसके बाद से कंप्लेन करेंगे। तो कंप्लेन किससे किया जाता है, या तो आप मजिस्ट्रेट से कंप्लेन कर सकते हैं जा करके, या फिर आप सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस से मीन्स कि एसपी साहब से एक सौ छप्पन सब क्लॉज तीन में जा करके आप कंप्लेन कर सकते हैं। वही कंप्लेंट के बारे में सेक्शन नंबर टू डी में यहाँ पे डिफाइन कर रहा है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पे टू डी का हो गया। अब हमारा टू ई आ जा रहा है जिसमें दोस्तों हाई कोर्ट के बारे में बताया जा रहा है। ये यूजलेस है हमारे अभी इसके लिए प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि इससे अभी क्वेश्चन बन नहीं रहा है। जिससे जिससे क्वेश्चन बन रहा है दोस्तों उसको मैं जल्दी जल्दी यहाँ पे कवर कराने की कोशिश कर रहा हूँ। टू एफ में इंडिया है, बस आप जान जाइए कि हाँ टेरिटरी ऑफ इंडिया की बात कर रहा है। और टू आई टू जी में इंक्वायरी की बात कर रहा है। अब दोस्तों इंक्वायरी क्या होता है, कौन इंक्वायरी करता है, किसके द्वारा ये सब किया जाता है, तो जो टू आई है हमारा इसमें क्या कहते हैं, हाँ टू जी में है, टू जी में हमारा इंक्वायरी है। अब इंक्वायरी कौन करता है, किसके द्वारा कराया जाता है, जो आरोप लगे होते हैं उसकी विरचना होने से पहले ये क्या किया जाता है, इंक्वायरी किया जाता है। इंक्वायरी किसके द्वारा कराई जाती है, मजिस्ट्रेट और कोर्ट के द्वारा कराया जाता है। देखिए इसके बेयर एक्ट प्रोविजन को देखिए, inquiry means every inquiry other than a trial. Inquiry वो इंक्वायरी होता है जो कि ट्रायल से अलग होता है, conducted under the court by a magistrate और the court. Inquiry trial, जो इंक्वायरी होती है वो ट्रायल नहीं, ट्रायल के अंतर्गत नहीं माना जाता। जो इंक्वायरी होता है उसको ट्रायल के अंतर्गत नहीं माना जाता। टू एच में दोस्तों हमारे पास इन्वेस्टिगेशन है। इन्वेस्टिगेशन कौन करता है, तो इन्वेस्टिगेशन जो करता है वो पुलिस ऑफिसर होता है, एनी पुलिस। यहाँ पे कहाँ गया, टू एच में, हाँ टू एच में दोस्तों यहाँ पे पुलिस ऑफिसर के द्वारा इन्वेस्टिगेशन किया जाता है। देखिए यहाँ पे पुलिस ऑफिसर लिखा है कहीं, हाँ पुलिस ऑफिसर के द्वारा ये इन्वेस्टिगेशन किया जाता है। अदर देन अ मजिस्ट्रेट, वो अदर देन अ मजिस्ट्रेट होना चाहिए। तो टू एच में आपने इन्वेस्टिगेशन देख लिया। टू आई में आपने जुडिशियल प्रोसीडिंग को देख लिया कि हाँ जुडिशियल प्रोसीडिंग क्या है, जुडिशियल प्रोसीडिंग किस प्रकार से इस्तेमाल किया जाता है, तो इसको आपने जुडिशियल प्रोसीडिंग के बारे में जान लिया। जैसे कि यहाँ पे एविडेंस होता है जो कि ओथ पर लिया जाता है, यही जुडिशियल प्रोसीडिंग का काम है। टू आई में जुडिशियल प्रोसीडिंग देख लिया। टू जे में दोस्तों हम लोगों ने लोकल जुरिस्डिक्शन को देख लिया कि लोकल जुरिस्डिक्शन क्या होता है, जो कि हम इसको रीड कर सकते हैं सेक्शन नंबर 155 ऑफ सीआरपीसी के साथ इसको हम लोग पढ़ सकते हैं कि हाँ ये किस तरह के जुरिस्डिक्शन के बारे में बात कर रहा है, लोकल जुरिस्डिक्शन के बारे में बात कर रहा है। बस ये ध्यान में बैठाए रहिए कि हाँ लोकल जुरिस्डिक्शन किसमें दिया है, क्या कहता है। अब हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टू के हो जाता है, जिसको मेट्रोपॉलिटन एरिया के नाम से जाना जाता है। दोस्तों मेट्रोपॉलिटन एरिया वो एरिया होता है जहाँ वन मिलियन, वन मिलियन मतलब होता है दस लाख, दस लाख से अधिक अगर लोग हैं तो उसको मेट्रोपॉलिटन एरिया घोषित किया जाता है। और ये किसके द्वारा घोषित किया जाता है? तो ये स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा घोषित किया जाता है। जैसे अभी प्रयागराज को मेट्रोपॉलिटन एरिया में इसको शामिल किया गया है। आपको ये बात पता होनी चाहिए अगर आप उत्तर प्रदेश का एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो, क्योंकि स्टेट अमेंडमेंट से भी कभी कभार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो अभी तो ये नहीं पूछेगा प्रयागराज वाला, लेकिन ये भी मेट्रोपॉलिटन एरिया में अब शामिल होने वाला है। टू एल, टू एल की बात करते हैं जिसमें कॉग्निजेबल के बारे में बताया जा रहा है। टू एल नहीं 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 हाँ टू एल में नॉन नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के बारे में बता रहा है कि नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस क्या होता है। तो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस वो ऑफेंस होता है जिसमें पुलिस आसानी से आपको क्या करती है, गिरफ्तार नहीं करती है। देखिए non cognizable offence means an offence for which non cognizable cases, इसका मतलब होता है non cognizable cases means a case in which a police officer has no authority to arrest without warrant. इसमें विदाउट वारंट आपको अरेस्ट नहीं करती है नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में। अब टू एम में दोस्तों नोटिफिकेशन आता है, जो कि नोटिफिकेशन हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। टू एन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ऑफेंस की बात कर रहा है और हम लोग ऑफेंस कहाँ पढ़ते हैं, section number forty of Indian Penal Code में दोस्तों हम ऑफेंस पढ़ते हैं। तो उसी से ये कोरिलेट करके बता रहा है कि ऑफेंस किसको कहते हैं। कोई एक्ट हो गया या कोई ओमिशन हो गया, एनी एक्ट हो गया और ओमिशन हो गया, punishable by any law by the time being in force included in the act respectively of which is the complaint may be may under section 20 of the section 20 of the cattle cattle trespass act 1871 act of one act number one of 1871, 1871 के बारे में बात कर रहा है कि मीन्स कि ऑफेंस वो होता है जो कि आईपीसी में भी डिफाइन किया गया, उसी ऑफेंस के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। टू ओ में चार्ज के बारे में बात कर देता है कि चार्ज क्या होता है, किसके ऊपर किस प्रकार का चार्ज लगाया जा सकता है, ये चार्ज के बारे में टू ओ में बात कर रहा है। फिर हमारे पास नेक्स्ट जो आ जाता है यहाँ पे दोस्तों वो टू पी आ जाता है। टू पी में प्लेस के बारे में बता दिया गया है और टू क्यू में प्लीडर के बारे में बता दिया। प्लीडर कौन होता है, ये हमारे लिए टू क्यू थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्लीडर कौन होता है दोस्तों, जो एडवोकेट साहब होते हैं उन्हीं को प्लीडर कहा जाता है। वो कैसे एडवोकेट होते हैं, जैसे प्राइवेट एडवोकेट्स को हम लोग प्लीडर के नाम से जानते हैं कि हाँ ये मेरा प्लीडर साहब है। फिर टू are में क्या हो जाता है, पुलिस रिपोर्ट के बारे में बता रहा है कि हाँ पुलिस रिपोर्ट क्या होता है, किसको पुलिस रिपोर्ट दिया जाता है और ये पुलिस रिपोर्ट बनाता क्या है। इसको सिंगल लैंग्वेज में अगर कहें पुलिस रिपोर्ट को तो चालान कहते हैं, इसी को चालान के नाम से जाना जाता है कि हाँ पुलिस के द्वारा चालान पेश किया जाएगा कोर्ट में। टू एस में पुलिस स्टेशन के बारे में बता रहा है कि हाँ पुलिस स्टेशन क्या होगा, पुलिस स्टेशन क्या काम करता है, इन सभी चीज़ों के बारे में बताया जा रहा है। और प्रिस्क्राइब्ड के बारे में बात कर रहा है टू टी में, ये हमारे लिए एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। टू डब्ल्यू में हमको दोस्तों यहाँ पे समन के बारे में बताया जा रहा है कि समन केसेस क्या होते हैं। टू डब्ल्यू में यहाँ पे समन केसेस के बारे में बताया जा रहा है, रुक जाइए एक मिनट। टू डब्ल्यू में समन केसेस के बारे में बताया जा रहा है कि समन केसेस क्या होते हैं, किसको हम समन केस मानेंगे, किसको हम वारंट केस मानेंगे। तो देखिए समन केस की अगर हम बात करते हैं तो इसको थोड़ा सा मैं आपको एलिबरेट करके बता दे रहा हूं क्योंकि ये आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है। समन के बारे में प्रोविजन दिया है टू डब्ल्यू में, समन के बारे में आप लोगों ने देख लिया, समन केसेस टू डब्ल्यू में दिया है। अब इसी के साथ साथ दोस्तों वारंट केस भी आता है। वारंट केस कहाँ दिया है, तो ये टू एक्स के अंतर्गत वारंट केस दिया। समन मामला जो होता है वो दो साल से कम पनिशेबल मामले में होता है, लेस देन टू ईयर, दो साल से कम मामले में पनिशेबल होता है। लेकिन जो वारंट का मामला होता है ये दो ईयर से ज़्यादा के पनिशमेंट में ये काम करता है। ये दो साल से ऊपर के मामले का है, ये दो साल से कम के मामले का है। समन है तो दो साल से कम, वारंट है तो दो साल से ऊपर। ये लेस सीरियस ऑफेंस होता है, जो ये टू डब्ल्यू में बताया जा रहा है, जो समन मामला है ये लेस सीरियस ऑफेंस होता है, लेस सीरियस ऑफेंस होता है, बहुत सीरियस ऑफेंस नहीं होता है, हल्का सीरियस ऑफेंस होता है। लेकिन जो वारंट का मामला है, अगर पुलिस, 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 पुलिस क्या कहते हैं, कोर्ट के द्वारा किसी प्रकार का वारंट जारी किया गया तो समझ सकते हैं जब वारंट जारी किया गया तो ये मोर सीरियस ऑफेंस हो जाता है, ये मोर सीरियस ऑफेंस हो जाता है, ठीक। और इसके बारे में देखते हैं, समन जो मामला होता है कन्वर्ट इसको वारंट में, ये जो समन मामला है इसको वारंट में कन्वर्ट किया जा सकता है, लेकिन जो वारंट का मामला होता है, ये जो वारंट का मामला होता है इसको समन में कन्वर्ट नहीं किया जा रहा है, इसको समन में कभी कन्वर्ट नहीं किया जा सकता है। और जो इसके ओरिजिनल प्रोविज़न की अगर हम बात कर रहे हैं, अगर इसका प्रोविज़न टू डब्ल्यू का जो प्रोविज़न है, जो समन मामले का प्रोविज़न है, वो section two zero four sub clause one और ए में ये हमको देखने के लिए मिलेगा। और अगर वारंट मामले को हम देखना चाहते हैं तो ये भी 204 के वन क्लॉज बी में ये मिलेगा, ये वन, ये वन ए में मिलेगा और ये वन बी में मिलेगा। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कोर्ट्स के बारे में ये सभी चीज़ों के बारे में बता रहा है। तो यहाँ से आप बाइफर्केशन देख सकते हैं कि समन मामला कौन सा होता है, वारंट मामला कौन सा होता है। आपसे एग्जामिनेशन में पूछ देता है कि समन मामला कितने साल से ऊपर का मामला होता है, वारंट मामला कितने साल से ऊपर का मामला होता है, या कितने साल के नीचे का मामला होता है। जो समन मामला होता है वो क्या सीरियस मैटर होता है कि लेस सीरियस मैटर होता है, जो वारंट मामला होता है वो किस प्रकार का मैटर होता है। तो दोस्तों ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट था एग्जामिनेशन के लिए, इसीलिए मैंने यहाँ पे टाइम लिया। अब दोस्तों यहाँ पे हम थोड़ा सा टू डब्ल्यू टू डब्ल्यू ए के बारे में बात करना चाहेंगे। टू डब्ल्यू ए का मतलब होता है यहाँ पे विक्टिम कंपनसेशन के बारे में बताया जा रहा है, मैंने विक्टिम के बारे में बताया जा रहा है कि विक्टिम कौन होता है। किसी के, किसी के मरने के बाद जो उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव होता है उसको क्या कहा जाता है। जैसे कोई विक्टिम है, अगर इसके मरने के बाद अगर कोई इसके बिहाफ पे कोई काम कर रहा है तो इसका जो गार्जियन होगा, जो इसका लीगल हायर होगा, वो इसका कौन हो जाएगा, वो इसका गार्जियन हो जाएगा। टू डब्ल्यू ए में ये बता रहा है। अब टू एक्स में वारंट को अभी आप लोगों ने डील कर ही लिया। अब लास्ट बच रहा है टू, टू एक्स हमारे पास बच रहा, नहीं टू वाई हमारे पास बच रहा है। तो टू वाई का मतलब जो यही है, जो इंडियन पीनल कोड में जो 1860 में जो मीनिंग एक्सप्रेस किया गया वही मीनिंग यहाँ पे भी एक्सप्रेस किया जाएगा। तो आप लोगों ने पूरा यहाँ पे ये देख लिया, पूरी हायरार्की आप लोगों ने देख ली सेक्शन टू की, क्योंकि सेक्शन टू हमारे लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना सभी सेक्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं।
और ओरिजिनली मैं आपको बता दूं तो कौन-कौन सा क्वेश्चन बनेगा, तो देखिए अगर क्वेश्चन बनने की बात आती है तो टू डी से आपका क्वेश्चन बनेगा, पहली बात। दूसरा टू एच से आपका क्वेश्चन बनेगा, टू जी से अगर क्वेश्चन बनेगा तो टू जी से बनेगा आपका, टू एन से आपका क्वेश्चन बनने वाला है, टू ओ से आपका अगर क्वेश्चन बनेगा तो यहाँ से बनेगा, टू डब्ल्यू से आपका क्वेश्चन बन सकता है और टू एक्स से आपका क्वेश्चन बन सकता है। और बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनेगा तो टू ए से बनेगा। इतना ही फील्ड है जहाँ से क्वेश्चन आपसे बन सकता है, और नहीं तो बहुत कोशिश करेगा बनाने के लिए, फंसाने के लिए, तो टू एक आर है जिसमें पुलिस रिपोर्ट की बात कर रहा है, यहीं से दोस्तों आपको क्वेश्चन यहाँ से मिलेगा, अन्यथा यहाँ से क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा। तो ये मैं उम्मीद करता हूँ ये जो फंडा मैंने आपको बताया है ये आपको समझ में आ गया होगा बेयर एक्ट पॉइंट से। ठीक, अब यहाँ पे हम यहाँ पे देखते हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ रेफरेंसेस की बात कर रहा है। अब कंस्ट्रक्शन ऑफ रेफरेंसेस क्या होता है, ये कौन देता है कंस्ट्रक्शन ऑफ रेफरेंसेस? तो दोस्तों ये बस ये एज यूजुअल आप देख लीजिए कंस्ट्रक्शन ऑफ रेफरेंसेस, बस जानते रहिए कि सेक्शन थर्ड में कंस्ट्रक्शन ऑफ रेफरेंसेस की बात कर रहा है। अब हम बात करते हैं सेक्शन नंबर फोर की, यहाँ पे बात कर रहे हैं सेक्शन नंबर फोर में बात कर रहा है trial of offences under the Indian penal code and other laws की बात के बारे में बात कर रहा है। जो ट्रायल होता है इंडियन पीनल कोड में और अदर लॉज में उसी की बात कर रहा है। ये हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सेक्शन नंबर फाइव में सेविंग क्लॉज के बारे में बताया गया कि सेविंग क्लॉज क्या होता है। आप हर एक्ट में देखते होंगे कहीं ना कहीं आपको सेविंग क्लॉज मिल जाता होगा। आईपीसी जब आप पढ़ते हैं वहाँ पर भी सेविंग क्लॉज मिलता होगा, जब आप cpc पढ़ते हैं वहाँ पे भी सेविंग क्लॉज मिलता है, और अक्सर सेक्शन फाइव में सेविंग क्लॉज आपको मिलता है। अब दोस्तों हम यहाँ से हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है चैप्टर नंबर सेकेंड, जिसमें constitution of criminal courts and offices के बारे में बताएगा कि किस प्रकार से क्रिमिनल कोर्ट को बनाया जाता है, इसके ऑफिसेस को किस प्रकार से बनाया जाता है। तो जो हमारा सेक्शन नंबर सिक्स में डिफाइन किया गया है वो क्लासेस ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स के बारे में डिफाइन किया गया है कि किसको हम क्लासेस ऑफ क्रिमिनल कोर्ट के अंदर मानेंगे, कौन सी हायरार्की होती है जो क्लासेस ऑफ क्रिमिनल कोर्ट के अंतर्गत आती है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कोर्ट ऑफ सेशन हो जाता है, judicial magistrate of the first class and in any metropolitan area metropolitan magistrate आ जाता है। कोर्ट ऑफ सेशन मीन्स की कोर्ट ऑफ सेशन यहाँ पे आ जा रहा है और जुडिशियल मजिस्ट्रेट, देखिए यहाँ पे मैं आपके लिए लिख ले रहा हूँ, कोर्ट ऑफ सेशन आ जा रहा है और साथ साथ क्या आ जा रहा है, जे एम फर्स्ट साहब आ जा रहे हैं, J M, J M, J M, J M F C साहब आ जा रहे हैं, जे एम एफ सी साहब के साथ साथ कौन आ जा रहा है, एम एम साहब आ जा रहे हैं, मीन्स की मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट साहब आ जा रहे हैं। और कौन आ रहा है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट आ जा रहे हैं, J M, J M second class आ जा रहे हैं यहाँ पे, और उसके साथ साथ उनके बाद कौन आ रहा है, यहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हैं जो ई एम साहब है ये भी यहाँ पे आ जा रहे हैं। तो यही क्लासेस ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स के बारे में पूरी हायरार्की दी है कि हाँ इसके अंतर्गत कौन आता है, इसके अंतर्गत कौन आता है। और अगर हम यहाँ पे ओरिजिनली आपको मैं बताना चाहूँ तो हायरार्की अगर हम देखना चाहते हैं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से हम हायरार्की देख सकते हैं। जैसे ये हमने ट्रायंगल ले लिया, यहाँ पे हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को बैठा दिया, यहाँ पे हमने हाई कोर्ट को बैठा दिया, यहाँ पे कोर्ट ऑफ सेशन को बैठा दिया। तो ये सुप्रीम कोर्ट हमारे लिए, अम, सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ी अथॉरिटी है। सुप्रीम कोर्ट के अंडर में कौन है दोस्तों, तो यहाँ पे हाई कोर्ट हो जाता है। अब हाई कोर्ट के अंडर में कौन आ जाता है, कोर्ट ऑफ सेशन आ जाता है। अब कोर्ट ऑफ सेशन के अंदर में कौन आ जाता है, तो सीजीएम साहब आ जाते हैं। सीजीएम साहब के अंडर में कौन आ जाते हैं, जीएम फर्स्ट आ जाते हैं, जीएम सेकंड आ जाते हैं, उस साथ साथ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट आ जाते हैं अगर मेट्रोपॉलिटन एरिया रहता है। तो ये चीज़ आप लोगों ने सेक्शन नंबर सिक्स से समझ लिया, इतना ही बस इसमें समझने का था। और यहीं से क्वेश्चन बनता है कि क्या इसमें कोर्ट ऑफ सेशन आता है, जीएम फर्स्ट आते हैं और जीएम जीएम सेकंड आते हैं और मेट्रोपॉलिटन एरिया आते हैं। क्या इसमें और भी कोई शामिल होता है? जी नहीं, यही हमारा ऑप्शन बनता है। यहाँ पे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की भी बात कर रहा है, ये चारों लोगों के बारे में दे रहा है, ये तीन लोगों को दे लेगा, एक लोगों किसी को हटा देगा और पूछ लेगा कि क्या ये भी आते हैं, तो हमको वहीं पर सतर्क रहना है और मार्क करना है अपने आंसर को। फिर यहाँ पे सेक्शन नंबर सेवन को देखते हैं, टेरिटोरियल डिवीजन की बात कर रहा है कि किस प्रकार से हम अपने टेरिटोरी को डिवीजन कर सकते हैं, उसको किस प्रकार से हम बांट सकते हैं, उसी के बारे में बता रहा है। तो every state shall be the division, session division, जितने भी जितने भी हमारे स्टेट हैं सबको एक सेशन डिवीजन में बांटा जाता है। जैसे आप एक ये बहुत बड़ा जलेबी ले लीजिए, जलेबी क्या, इसको गोल सा वो कर लीजिए, एक एक गोल, एक गोला ले लीजिए और इस गोले को क्या कर दीजिए, चार भागों में, छह भागों में, आठ भागों में इसको डिवाइड कर दीजिए। तो ये पूरा हमारा स्टेट है, ये जो पूरा गोला है ये हमारा स्टेट है। और स्टेट को क्या किया गया, इस ये ये हमारा यूपी हो गया, ये हमारा बिहार हो गया, ये पंजाब हो गया, ये गुजरात हो गया, ये मध्य प्रदेश हो गया। इसमें क्या किया गया, इसमें बांट दिया गया है कि पूरे, हाँ पूरा ये स्टेट है। अब इस स्टेट में अब जिले कितने हैं, तो उन्हीं सभी चीज़ों को बताया जा रहा है, टेरिटोरियल डिवीजन किया जा रहा है कि कहाँ पे कौन सा टेरिटोरियल डिवीजन होगा, यहाँ पे कौन हाई कोर्ट काम करेगा, किस प्रकार से काम होगा। तो territorial division section number seven से आप लर्न करके रखेंगे। अब हमारे पास आ जाता है जो नेक्स्ट सेक्शन नंबर एट है, मेट्रोपॉलिटन एरियाज की बात की जा रही है। जब मेट्रोपॉलिटन एरियाज की बात करेंगे तो हम दस लाख की बात करेंगे। दस लाख वाला प्रोविजन हमने अभी आपको बताया था कि दस लाख का प्रोविजन कहाँ था, तो दोस्तों ये टू के में आपको देखने के लिए मिलेगा। टू के में डिफाइन किया गया है कि मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट होता है। मेट्रोपॉलिटन एरिया किसको कहते हैं, तो जहाँ पे वन मिलियन मीन्स की वन मिलियन जहाँ की पॉपुलेशन होगी उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग मेट्रोपॉलिटन एरिया कहेंगे, उसको मेट्रोपॉलिटन एरिया के नाम से जानेंगे। और इसको कौन नोटिफाई करता है कि मेट्रोपॉलिटन, ये स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा नोटिफाई किया जाता है कि हाँ ये जो एरिया है वो मेट्रोपॉलिटन एरिया है। और दोस्तों कभी कभी वन मिलियन दे देता है और कभी कभी दस लाख दे देता है, तो आदमी कंफ्यूज हो जाता है। अगर दस लाख नहीं पढ़ा रहता तो सोचता है यार ये तो वन मिलियन था, दस लाख कैसे हो गया। तो आप दोनों पढ़ के रखिए कि टू के में वन लाख कहे चाहे दस लाख कहे, वन मिलियन कहे चाहे दस लाख कहे, बात एक ही है। ठीक, अब हमारे पास जो नेक्स्ट आ जाता है, अब यहाँ पे नेक्स्ट जो सेक्शन नंबर नाइन आ जा रहा है, सेक्शन नंबर नाइन में आ जा रहा है कोर्ट ऑफ सेशन की बात कर रहा है कि दोस्तों कोर्ट ऑफ सेशन क्या होता है, किसको हम लोग कोर्ट ऑफ सेशन के नाम से जानते हैं। ठीक, अब कोर्ट ऑफ सेशन जिसको जिला एवं सत्र न्यायालय के भी नाम से हम लोग जानते हैं, ये क्या करता है जो कोर्ट ऑफ सेशन, ये बनाने का काम किसके द्वारा किया जाता है, कोर्ट ऑफ सेशन बनाने का काम स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है, राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। ठीक, इसमें अपॉइंटमेंट किसके द्वारा दोस्तों किया जा रहा है, तो जो भी इसमें जजेस का अपॉइंटमेंट किया जा रहा है वो हाई कोर्ट के द्वारा इसमें अपॉइंटमेंट किया जा रहा है। Court court of session means क्या होता है, कोर्ट ऑफ सेशन का मतलब होता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जिसको हम लोग जिला अदालत, जिला न्यायालय के नाम से हम लोग जानते हैं। इसी के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। अब जब कोर्ट ऑफ सेशन बन जाता है तो कोर्ट ऑफ सेशन में कौन बैठता है, तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको हायरार्की थोड़ा सा समझा दे रहा हूँ कि कौन बैठता है, जब तक आप नहीं समझेंगे मजा नहीं आएगा। तो यहाँ पे सेशन जज की बात करते हैं। सबसे पहले सेशन जज होते हैं, सेशन जज सेशन जज साहब के साथ दो लोग और होते हैं, एक एडिशनल सेशन जज होते हैं और ए, एक एडिशनल सेशन जज होते हैं और क्या कहते हैं एक असिस्टेंट सेशन जज होते हैं, एक एडिशनल सेशन जज होते हैं और एक असिस्टेंट सेशन जज इनके साथ होते हैं। यही इनकी हायरार्की के बारे में बताया गया है सेक्शन 9 में। कोर्ट ऑफ सेशन में क्या-क्या होता है, इस्टेब्लिशमेंट आपसे पूछ लेगा, इस्टेब्लिशमेंट किसके द्वारा किया जाता है, तो दोस्तों इस्टेब्लिशमेंट स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है और ये हर एक स्टेट में इस प्रकार का इस्टेब्लिशमेंट किया जा रहा है। और वहाँ पे अपॉइंटमेंट किसके द्वारा किया जाता है, तो हाई कोर्ट के द्वारा वहाँ पे अपॉइंटमेंट किया जा रहा है। और फिर यहाँ पे थर्ड क्लॉज में देख लीजिए, the high court में also appointed, appointed additional session जज एंड असिस्टेंट सेशन जज एक्सरसाइजिंग जुरिस्डिक्शन in the court of session के बारे में बात कर रहा है। यहाँ पे फोर्थ क्लॉज देख लीजिए, the session जज ऑफ वन सेशन डिवीजन may be appointed by the high court. Appoint किसके द्वारा किया जा रहा है, दोस्तों मैंने बार बार आपको बताया है कि हाई कोर्ट के द्वारा ही अपॉइंट किया जा रहा है। फिफ्थ क्लॉज में आप देख लीजिए, when the officer of the session जज is vacant the high court make the arrangement for the disposal of urgent application. तो हाई कोर्ट यहाँ पे क्या करेगा, रूल रेगुलेशन प्रिपेयर करेगा और बनाएगा कि कौन ये जो एप्लीकेशन है उसको कौन डील करने वाला है। तो ये सब काम हाई कोर्ट के द्वारा किया जाता है। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर 10 में, यहाँ पे सबॉर्डिनेट ऑफ असिस्टेंट सेशन जज के बारे में बता रहा है कि कौन किसके सबॉर्डिनेट होगा, कौन किसके नीचे होगा। एक हायरार्की बना दिया है कि हाँ उस हायरार्की में कौन फॉल करेगा। तो जैसे ऑल असिस्टेंट सेशन जज shall be the subordinate of session जज। जो मैंने आपको अभी बता रहा था कि जितने भी सेशन जज होंगे, मीन्स कि एक सेशन जज होगा, उन सेशन जज के नीचे कौन होंगे, सभी असिस्टेंट सेशन जज होंगे। ऑल असिस्टेंट सेशन जज shall be the subordinate of session जज, सेशन जज के सबॉर्डिनेट होंगे। फिर यहाँ पे सेकंड वाले में देखिए, द सेशन जज में from time to time make rule consistent in the code as the, as the distribution of business among such assistant session judge. Assistant session judge को कौन काम देगा, तो सेशन जज के द्वारा क्या किया जाएगा, उनको काम असाइन किया जाएगा कि हाँ आपको ये डील करना है, आपको इस मैटर से डील करना है। और थर्ड क्लॉज में बताया द सेशन जज may also make provision for the disposal of any urgent application. और यहाँ पे अगर कोई अर्जेंट एप्लीकेशन आ जा रहा है तो उसको भी डिस्पोज ऑफ करने के लिए क्या किया जा सकता है, एडिशनल और असिस्टेंट सेशन जज को वो, वो दिया जा सकता है। और अगर ये दोनों लोग नहीं है तो एडिशनल और असिस्टेंट सेशन जज बाय the chief judicial magistrate and every, every such जजेस और magistrate shall be deemed to have the jurisdiction to deal with any such application. उस एप्लीकेशन से ये लोग भी डील कर सकते हैं अगर इनके जगह पे कोई नहीं है तो। अब हम बात करते हैं सेक्शन नंबर 11 में, कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट किसको कहा जाता है, कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट में बैठता कौन है। तो बस आप ये बेयर एक्ट पॉइंट से ही आप इसको याद रखिए कि हाँ सेक्शन नंबर 11 में कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के बारे में बात कर रहा है। अब जुडिशियल मजिस्ट्रेट कौन, कौन सा कोर्ट होता है, कौन सा इस्टेब्लिश इसको करता है, देखिए तो इसका जो इस्टेब्लिशमेंट करने की बात आती है तो आपको पता ही है कि इस्टेब्लिशमेंट जितने भी कोर्ट होते हैं सबको हमारा स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा इस्टेब्लिशमेंट किया जाता है। और साथ साथ इसमें क्या होता है, in every district not being in a metropolitan area there will be establishment of court of judicial magistrate of first class. Judicial magistrate first class, judicial magistrate जो फर्स्ट क्लास होते हैं जिसकी हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो हम लोग जज बनने जा रहे हैं, जो यूपी में जो कैडर दिया जाता है हम लोग को, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास का यहाँ पे पोस्ट है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास का यहाँ पे पोस्ट नहीं है। तो हम लोग को जो बनाया जाएगा वो फर्स्ट क्लास ही बनाया जाएगा। तो वही फर्स्ट क्लास के कोर्ट के और सेकंड क्लास के At such place the state government after consultation with the high court by notification और स्पेसिफाई, नोटिफिकेशन के द्वारा ये क्या करेगा, कोर्ट बनाएगा। किसका कोर्ट बनाएगा, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास का और जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास का। यहाँ पे उसी सभी चीज़ों के बारे में दिया है। देखिए यहाँ पे एक प्रोवाइजो दिया है जो कि हम हमारे एग्जामिनेशन के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंस हो सकता है। Provided that the state government may after consultation with the High Court, High Court establish any local area or more special court for the judicial magistrate of the first class on the second class to try, to try any particular, uh, particular or particular cases class of the cases. इसके लिए क्या कर सकता है स्टेट गवर्नमेंट, उनसे सहमति लेगा। किससे, हाई कोर्ट से। अगर हाई कोर्ट कंसल्टेशन करता है तब ये लोग अपना क्या करेंगे, कोर्ट बनाएंगे। किस प्रकार का कोर्ट बनाएंगे, जेएम फर्स्ट के लिए बनाएंगे, जेएम सेकंड के लिए कोर्ट बनाएंगे और स्पेशल मैटर को डील करने के लिए बनाया जाएगा सेक्शन 11 के अकॉर्डिंग। बात करते हैं सेक्शन नंबर 12 में, यहाँ पे बात कर रहा है chief judicial magistrate and additional chief judicial magistrate. ये कौन-कौन लोग होते हैं भैया, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट और एडिशनल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, इसके अंतर्गत कौन-कौन फॉल करता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ सेक्शन नंबर 12 में यहाँ पे जो आते हैं जेएम फर्स्ट साहब आते हैं, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास आ जाते हैं, और उसके बाद से यहाँ पे जो सेकंड क्लॉज यहाँ पे दिया है, यहाँ पे एसीजीएम साहब आ जाते हैं, एडिशनल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट साहब आ जाते हैं। बस इन्हीं लोगों के बारे में बात कर रहा है कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट और एडिशनल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट कौन होते हैं और ये क्या काम करते हैं, बस इतना ही आप जान करके इसमें रखिए। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर 13 की। सेक्शन नंबर जब 13 की हम बात करते हैं तो यहाँ पे स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट की बात आती है कि ये स्पेशल टाइप के जुडिशियल मजिस्ट्रेट होते क्या हैं, ये क्या क्या काम करते हैं जो स्पेशल टाइप के जुडिशियल मजिस्ट्रेट होते हैं, इनमें इन लोगों के बारे में बताया गया। तो हाई हाई कोर्ट जो होती है, जो स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट होते हैं, इन लोगों को देखिए दोस्तों, इन लोगों को अपॉइंटमेंट करने का काम कौन करता है, हाई कोर्ट के द्वारा अपॉइंटमेंट किया जाता है। और कौन कहता है अपॉइंटमेंट करने के लिए, कौन रिक्वेस्ट करता है, या तो स्टेट गवर्नमेंट वहां की रिक्वेस्ट करती है हाई कोर्ट से, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट रिक्वेस्ट करती है कि आप क्या करिए, स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट का क्या करिए, आप अपॉइंटमेंट करिए। अगर इस प्रकार से अगर ये स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रिक्वेस्ट किया जाता है तो high court special judicial magistrate का अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट करती है अंडर सेक्शन नंबर 13 के तहत। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे, और देखिए, और यहाँ पे एक चीज़ और बताया गया है, और क्या बताया गया है, जब हम लोग पढ़ते हैं इसको क्या कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में शेड्यूल नंबर 7 पढ़ते हैं। जब शेड्यूल नंबर 7 हम लोग पढ़ते हैं तो वहाँ पे तीन लिस्ट के बारे में बताया गया, स्टेट लिस्ट, और उसके बाद से संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, उन सूचियों के बारे में भी बताया गया है कि किस प्रकार से सेकंड क्लास के लोग वहाँ पे काम करेंगे, किस प्रकार से फर्स्ट क्लास के लोग काम करेंगे। ये अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं, बस हमारे लिए इंपॉर्टेंट यही है कि स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट होते हैं सेक्शन नंबर 13 के अकॉर्डिंग, और इनको अपॉइंट हाई कोर्ट करता है, और रिक्वेस्ट कौन करता है अपॉइंट करने के लिए स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट को, या तो स्टेट गवर्नमेंट करता है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट करता है।
सेक्शन नंबर 14 की हम बात करते हैं, local jurisdiction of judicial magistrate की बात कर रहा है कि क्या लोकल जुरिस्डिक्शन क्या होगा इन लोगों का। तो ये जो लोकल जुरिस्डिक्शन की बात कर रहा है सेक्शन 14 में, तो बस आप इतना ही समझ के रखिए कि हाँ एक लोकल जुरिस्डिक्शन होता है, उसी लोकल जुरिस्डिक्शन के बारे में सेक्शन नंबर 14 यहाँ पे डील करता है। फिर बात करते हैं सेक्शन नंबर 15 की। यहाँ पे बात करता है section number 15 subordinate of judicial magistrate, कौन किसके सबऑर्डिनेट होगा, कौन किस जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सबऑर्डिनेट होगा, उसी की बात कर रहा है। अगर हम इसको पढ़ना चाहेंगे तो read with section number, read with section number 10 कर सकते हैं आप, C R P C, C R P C के सेक्शन नंबर 10 के नीचे हम लोग पढ़ेंगे तो ये चीज़ें हमको समझ में आ जाएंगी, सबऑर्डिनेट कौन किसके होता है। जो मैंने बताया है कि पहले कौन होगा, कोर्ट ऑफ सेशन होगा, मीन्स की सेशन जज होंगे, सेशन जज के नीचे क्या होगा, असिस्टेंट सेशन जज होंगे, फिर उसके नीचे कौन क्या होंगे तो एडिशनल होंगे, फिर उसके नीचे सीजीएम साहब होंगे। तो वही हायरार्की बता रहा है कौन किसके सबऑर्डिनेट होगा। यहाँ पे ए, जैसे every chief judicial magistrate shall be the subordinate of session जज, तो वही चीज़ें बता रहा है जो कि मैं बार बार आपको एक ही चीज़ बता रहा है घूम फिर के। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर 16 की। दोस्तों हमारे पास टाइम कम है, आप मैं इसलिए थोड़ा सा तेज भाग रहा हूँ कि जिससे कि आपका रिवीजन हर सेक्शन पे कमांड बन जाए। कम से कम इस सेक्शन का नाम सुने रहेंगे, अगर एग्जामिनेशन में आएगा तो आप अच्छे से मार्क करके आएंगे, अगर इस सेक्शन का नाम ही नहीं सुने रहेंगे तो आप मार्क करने में थोड़ा सा हिचकिचाएंगे, हेजिटेशन होगा। जब हम बबल भरेंगे, जब हम बबल को फिल करेंगे तो उस समय दिक्कत होगा। अगर बस आप सुने रहेंगे, अगर जैसे गाना सुनते हैं बस वैसे सुन लीजिएगा, लर्न रहेगा। कोर्ट ऑफ 16 में बात करते हैं, कोर्ट ऑफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के बारे में बात करता है कि मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट का कोर्ट क्या होता है, ये किसके द्वारा बनाया जाता है। तो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट मेट्रोपॉलिटन एरिया में होता है, जो कि हम लोगों ने टू के में पढ़ा था। और इसकी पॉपुलेशन क्या होती है, 1 मिलियन होती है या फिर 10 लाख इसकी पॉपुलेशन होती है। यही बात कर रहा है कोर्ट ऑफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। और ये किसके द्वारा बनाया जाता है, और ये कोर्ट ऑफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट जो है ये कोर्ट कहाँ पे सिचुएटेड होगी, किस तरह से सिचुएटेड होगी, जब हम आगे अभी देखेंगे तो मेट्रोपॉलिटन एरिया किसको नोटिफाइड किया गया, उन सभी चीज़ों के बारे में हम देखने वाले हैं। अगर हम मेट्रोपॉलिटन एरिया की बात करते हैं तो मेट्रोपॉलिटन हम आपको बता देते हैं यहीं पे किस किस एरिया को, जैसे दिल्ली है, दिल्ली को हम लोग मेट्रोपॉलिटन एरिया के नाम से जानते हैं, मुंबई है, मुंबई को हम लोग मेट्रोपॉलिटन एरिया के नाम से जानते हैं, चेन्नई है, चेन्नई हम लोग मेट्रोपॉलिटन एरिया के नाम से जानते हैं, और कोलकाता है। ये चारों को हम लोग मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के नाम से जानते हैं, जो कि यहाँ पे पॉपुलेशन जो है 10 लाख से ज़्यादा है, इसीलिए इसको मेट्रोपॉलिटन एरिया कहते हैं। और यहाँ पे जो जज साहब बैठते हैं उनको मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कहते हैं। जो यहाँ पे जज बैठेंगे एम एम साहब कहेंगे, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कहेंगे। और ये किस कोर्ट में बैठेंगे, और ये बैठेंगे मेट्रोपॉलिटन कोर्ट में बैठेंगे। तो यहाँ से ये पूरा कॉन्सेप्ट आप समझ लिए। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर 17 का, chief metropolitan magistrate and additional chief metropolitan magistrate. जैसे हमारे यहाँ सीजेएम साहब बैठते हैं, उसी तरह से CJM is equal to CJM chief judicial magistrate is equal to chief metropolitan magistrate, chief metropolitan magistrate CMM, CMM साहब हो जाएंगे। जैसे हमारे यहाँ चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट बैठते हैं, जैसे कि हमारे यहाँ लोकल जो भी कोर्ट होगा तो यहाँ पे जेएम फर्स्ट होंगे, जेएम सेकंड होंगे, और उनके ऊपर अमोंग द इक्वल कौन होंगे, सीजीएम साहब होंगे। उसी तरह यहाँ पे एमएम होंगे, एमएम, एमएम साहब होंगे, और एमएम साहब के ऊपर कौन होंगे, सीएमएम साहब होंगे, मीन्स कि चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट होंगे। वही पूछ रहा है कि chief metropolitan magistrate and additional chief metropolitan magistrate के बारे में बता रहा है। तो वही हायरार्की दे रहा है कि कौन किसके ऊपर होगा। ये आप बेयर एक्ट रीडिंग है, अगर आप चाहेंगे इसको रीड करेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। अब सेक्शन 18 की बात करते हैं, स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की बात कर रहा है कि ये जो स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट होंगे ये किस प्रकार से होंगे। तो अभी आप लोगों ने एक बार और देखा था कि हाँ, मेट्रोपॉलिटन विशेष महानगर मजिस्ट्रेट के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है कि कौन विशेष महानगर मजिस्ट्रेट होगा। इसको विशेष, विशेष महानगर मजिस्ट्रेट के भी नाम से जाना जाता है। कभी-कभी लोग कहते हैं कि हिंदी में कुछ बता दिया करिए, तो जो विशेष महानगर मजिस्ट्रेट होंगे इनको अपॉइंटमेंट किसके द्वारा किया जाएगा? तो दोस्तों इनको अपॉइंटमेंट हाई कोर्ट के द्वारा ही किया जाएगा। और रिकमेंडेशन कौन करता है? तो वही सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के रिकमेंडेशन पे ही इनको अपॉइंट किया जाता है। जैसे आप लोगों ने सेक्शन नंबर 13 में भी देखा था कि हाँ इसमें किसको कहा जाता है, सेक्शन नंबर 13 में स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट की बात की जा रही थी और यहाँ पे सेक्शन नंबर 18 में स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की बात कर रही थी। अभी सेक्शन नंबर 21 भी आएगा, उसमें भी स्पेशल बात की जा रही है। तो तीन जगह स्पेशल की बात की जा रही है। सेक्शन नंबर 13 में बात की जा रही है, जो सेक्शन नंबर 13 में बात की जा रही है वो स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट की बात की जा रही है। वहाँ पे अपॉइंटमेंट किसके द्वारा होता है? तो हाई कोर्ट के द्वारा अपॉइंटमेंट होता है। कौन कहता है? तो स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट कहता है। सेक्शन नंबर 18 में स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की बात हो रही है, कौन अपॉइंट करता है? तो हाई कोर्ट अपॉइंट करता है। किसके कहने पर? या तो सेंट्रल गवर्नमेंट या तो स्टेट गवर्नमेंट से बात करके, बातचीत करके तब जाके लोकल जुरिस्डिक्शन में यहाँ पे इन लोगों को अपॉइंट करता है। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर 19 की। सेक्शन नंबर 19 की सबॉर्डिनेट ऑफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट जो होंगे वो किसके सबॉर्डिनेट होंगे? तो chief metropolitan magistrate and every additional chief metropolitan magistrate shall be subordinate to the session जज। ये सब किसके सबॉर्डिनेट होंगे? ये सेशन जज के सबॉर्डिनेट होंगे, सेशन जज के नीचे होंगे। And every metropolitan magistrate shall subject to the general control of the session जज। ये सभी किसके कंट्रोल में होंगे? ये सब सभी सेशन जज के जनरल कंट्रोल में होंगे। सेकंड की बात करते हैं, the high court में for the purpose of the purpose of this code defined in extend to the subordinate of any additional chief metropolitan magistrate and chief metropolitan magistrate की बात कर रहा है, वो हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब हमारे पास दोस्तों आ जा रहा है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का कोर्ट आ जा रहा है कि एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट क्या होता है, ये किस प्रकार से वर्क करते हैं। तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट किसको कहते हैं दोस्तों? हम लोग डीएम साहब का नाम आप लोगों ने सुना है, उसी डीएम साहब को एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का पावर होता है, इन्हीं को एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट कहते हैं। अब यहाँ पे इनका जो अपॉइंटमेंट होता है वो सिर्फ और सिर्फ स्टेट के द्वारा होता है। अभी आप लोगों ने दो जगह देखा है, सेक्शन नंबर 13 में देखा, सेक्शन नंबर 18 में देखा। यहाँ पे इनकी अपॉइंटमेंट हाई कोर्ट के द्वारा होती है, यहाँ पे भी अपॉइंटमेंट हाई कोर्ट के द्वारा होती है। किसके रिक्वेस्ट पर? सेंट्रल गवर्नमेंट के और स्टेट गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट पर। यहाँ पे भी सेंट्रल गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट पर और स्टेट गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट पर। बट सेक्शन नंबर 20 के केस में इस प्रकार का कुछ नहीं होता। ये डीएम साहब हैं और ये इनको अपॉइंट कौन करता है? यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा सिंपली इनको अपॉइंट किया जाता है। और हर जिले में एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है, आपको ये बात पहले से ही पता है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जिला न्यायालय कहाँ पे होता है, जिला अधिकारी कहाँ पे होता है? तो हर जिले में एक जिला अधिकारी होता है, उसी के बारे में बात कर रहा है। यहाँ पे देखिए, द स्टेट गवर्नमेंट में appoint for the executive magistrate.
और additional district magistrate for the for such magistrate. और इनके साथ इनके नीचे इनके सबॉर्डिनेट कौन होता है? तो एडी तो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है, एडीएम साहब होते हैं इनके नीचे। वही बात कर रहा है। बात करते हैं सेक्शन नंबर 21 की। सेक्शन नंबर 21 में देखिए स्पेशल तीन जगह आ गया, 18 में आ गया, 13 में आ गया और 21 में आ गया। तीन जगह स्पेशल की बात कर रहे हैं। यहाँ पे स्पेशल एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की बात की जा रही है। जो स्पेशल एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट होता है दोस्तों, यहाँ पे इनको कौन अपॉइंटमेंट करने का काम करता है? तो इनको अपॉइंटमेंट करने का काम स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ही किया जाता है, क्योंकि ये स्टेट गवर्नमेंट के बिहाफ पे काम करते हैं। यहाँ पे हाई कोर्ट से किसी भी प्रकार का मतलब नहीं होता। तो इनको अपॉइंटमेंट पूछेगा, अपॉइंटमेंट ही पूछेगा, कौन अपॉइंटमेंट करता है? तो अपॉइंटमेंट स्टेट गवर्नमेंट के, के द्वारा किया जाता है। और जिस प्रकार से स्टेट गवर्नमेंट थिंक फिट समझे उसी प्रकार से एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को और स्पेशल एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को किसी पर्टिकुलर एरिया के लिए क्या किया जा सकता है, अपॉइंट किया जा सकता है। तो आप 13 देख लीजिए, 18 देख लीजिए, 21 देख लीजिए, ये तीनों स्पेशल से डील कर रहा है। इस प्रकार से आप लर्न करके रखेंगे, अगर क्वेश्चन बनेगा भी तो यहीं से बनेगा, इसके इतर कहीं से क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। 13, 18 और 21। बात करते हैं सेक्शन नंबर 22 की बात करते हैं, जिसमें local jurisdiction of executive magistrate के बारे में बात करता है कि लोकल ज्यूरिसडिक्शन क्या होता है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का। सेक्शन नंबर 22 में लोकल ज्यूरिसडिक्शन, जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट होंगे उनका लोकल ज्यूरिसडिक्शन क्या होगा, तो ये इसी को आप पढ़ लेंगे एक बार तो आपको ये समझ में आ जाएगा, इसमें टाइम ज़्यादा खोटा नहीं करते। सेक्शन नंबर 23 की बात करते हैं, सबॉर्डिनेट ऑफ एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट। अब कौन किसके सबॉर्डिनेट होगा, कौन एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट मीन्स जो कार्यपालक मजिस्ट्रेट होंगे, जो नहीं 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 हाँ कार्यपालक मजिस्ट्रेट का अधीनस्थ अब कौन होगा। यहाँ पे सेक्शन नंबर 21 में 23 में यही बताया जा रहा है कि इनके अधीनस्थ क्या होंगे, all executive magistrate other than the additional district magistrate shall be the subordinate to the district magistrate. जितने भी लोग होंगे वो सब सबॉर्डिनेट किसके होंगे, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट मतलब यहाँ पे हैं, तो फिर एडीएम साहब यहाँ पे हैं, और फिर उसके बाद से एसडीएम साहब यहाँ पे हैं। तो इसी प्रकार से सबसे ऊपर डीएम साहब, फिर एडीएम साहब, फिर एसडीएम साहब। तो ये इनकी हायरार्की चल रही है, इसी हायरार्की में ये फॉल करते हैं और इसी हायरार्की में ये वर्क करते हैं। अब हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट आ गया पीपी साहब आ गए, जो कि सेक्शन नंबर 24 में डिफाइन किए गए। दोस्तों इनको अपॉइंट करने का काम कौन करता है, इनको अपॉइंट करने का काम स्टेट हाई कोर्ट के द्वारा किया जाता है। और किसके रिक्वेस्ट पे, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट पे या तो फिर स्टेट गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट पे इनको अपॉइंट किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे जो आपसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है कि इसमें टोटल सबसेक्शन सब क्लॉज कितने दिए हैं, तो इसमें टोटल 9 सब क्लॉज दिए हैं, ठीक। और उसके बाद से यहाँ पे जो फोर्थ नंबर का क्लॉज दिया ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फोर्थ नंबर के जहां जहां से क्वेश्चन बनेगा वो वो चीज़ हम यहाँ पे छू के आपको दिखा देंगे कि हम क्लॉज फोर से यहाँ से क्वेश्चन बनता है। फोर से ये क्वेश्चन बनता है कि जो इनकी अपॉइंटमेंट होती है, जो पीपी साहब का मीन्स की पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब का अकॉर्डिंग टू सेक्शन नंबर 24 जो इनका अपॉइंटमेंट होता है वो कौन अपॉइंटमेंट करता है, कौन लिस्ट प्रिपेयर करता है। तो दोस्तों ये district magistrate shall be the consultation with the session जज। ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा एक लिस्ट प्रिपेयर किया जाता है, किससे बातचीत करके, सेशन जज से बात करके। सेक्शन नंबर 24 के सब क्लास 4 में एक मजिस्ट्रेट डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा सेशन जज से बातचीत करके एक लिस्ट प्रिपेयर किया जाता है। और वो लिस्ट कहाँ पे भेजा जाता है, लिस्ट भेजा जाता है स्टेट गवर्नमेंट को। अब इनके कंडीशन को देखिए, यहाँ पे सातवां नंबर क्लॉज पे आइए। सातवां नंबर क्लॉज आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहले तो आप लोगों ने देख लिया कि किसके द्वारा ये होते हैं, तो ये दोस्तों जो होते हैं ये डीएम साहब सेशन जज से मिल करके कंसल्टेशन करके एक लिस्ट प्रिपेयर करते हैं और उस लिस्ट को भेजते हैं आगे क्या करने के लिए, पीपी साहब नियुक्त कराने के लिए। अब पीपी साहब बन कौन सकता है, सेवन में बताया है सात साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जो एडवोकेट है जिसके पास सात साल का एक्सपीरियंस है वो व्यक्ति क्या बन सकता है, वो पीपी साहब बन सकता है। Section number twenty sub clause seven में ये बात बता दिया गया है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। और एक और जो इंपॉर्टेंट हो आ जाता है वो सेक्शन नंबर आपका सब सेक्शन एट आ जाता है। यहाँ पे अगर आपको स्पेशल बनना है, अगर आपको स्पेशल बनना है तो स्पेशल बनने के लिए आपको यहाँ पे कितने साल का एक्सपीरियंस चाहिए, यहाँ पे आपको टेन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। देखिए स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर, भाई स्पेशल कोर्ट बन रहा है सेक्शन नंबर तेरह में, सेक्शन नंबर अट्ठारह में, तो इसके लिए स्पेशल भी तो चाहिए, स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर भी तो चाहिए। अगर स्पेशल चाहिए तो यहाँ पे आपके लिए एक्सपीरियंस दस साल का चाहिए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बस यहीं से ही आपसे क्वेश्चन पूछेगा, इससे आगे चल करके आपसे किसी भी प्रकार का क्वेश्चन नहीं पूछेगा। और यहाँ पे एक दोस्तों प्रोवाइड प्रोवाइजो दिया है सेक्शन नंबर एट के सब क्लॉज, सब यहाँ पे प्रोवाइजो दिया। ये प्रोवाइजो आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये प्रोवाइजो ये कर रहा है कि सरकारी वकील के साथ अगर किसी भी प्राइवेट व्यक्ति को भी, किसी किसी प्राइवेट को भी वकील अगर हम रखते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि मेरे साथ कोई ऑफेंस हुआ था, मैं ऑफेंस हुआ था तो मेरे लिए क्या हुआ, एक सरकारी वकील को नियुक्त कर दिया कर दिया गया। मैं, मेरे को लग रहा है कि सरकारी वकील साहब जो हैं वो काम सही से हमारे लिए करने वाले हैं नहीं, अब ये क्या करेंगे, हमको गोला देंगे, तो हम क्या करेंगे, हम अपने साथ साथ एक प्राइवेट वकील को भी नियुक्त कर सकते हैं। ये प्रोवाइजो दिया है ट्वेंटी फोर के क्लॉज एट में कि हम प्राइवेट वकील को भी नियुक्त कर सकते हैं अपने लिए, हम अपने खर्चे पे, लेकिन जो प्राइवेट वकील भी जो काम करेगा वो इनके मार्गदर्शन में ही काम करेगा। किसके, पीपी साहब के मार्गदर्शन में ही काम करेगा। ठीक, ये बात यहाँ पे लिखा है ट्वेंटी फोर के सब क्लॉज एट के प्रोवाइजो में, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। अब 25 में यहाँ पर देख लीजिए, जब हम 25 की बात करते हैं तो यहाँ पे असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर की बात की जाती है। जो असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर कहाँ डिफाइन किया गया, तो सेक्शन नंबर 25 में असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर की बात की गई है। दोस्तों ये भी हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर किसको कहते हैं, जो कि हम एपीओ के नाम से जानते हैं। एपी प्रोसिक्यूटर का मतलब ऑफिसर होता है, लेकिन यहाँ पे पी दिया है, आप लर्न कर सकते हैं एपीओ के नाम से, जो एपीओ का हम लोग एग्जामिनेशन देते हैं तो यही असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर होते हैं। और दोस्तों ये असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर काम क्या करते हैं, ये तो स्टेट गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट इनका अपॉइंटमेंट करता है। अपॉइंटमेंट करने का काम कौन करता है, तो इनको अपॉइंटमेंट करने का पहला काम स्टेट गवर्नमेंट के पे, स्टेट गवर्नमेंट करता है। इस पे रिस्ट्रिक्शन लगा रहता है, मीन्स कि ये जो लोग होते हैं, जो एपीओ साहब होते हैं, इन पे रिस्ट्रिक्शन लगा रहता है। किस प्रकार का रिस्ट्रिक्शन लगा रहता है कि ये मतलब कि ये जो भी काम करेंगे ये पीपी साहब के अंडर में काम करेंगे, इस प्रकार का इनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा रहता है। पुलिस ऑफिसर को मजिस्ट्रेट के कोर्ट में असिस्टेंट प्रोसिक्यूटर बनाया जा सकता है, मीन्स कि जो यहाँ पे थर्ड क्लॉज दिया है, थर्ड क्लॉज में बताया जा रहा है अगर कोई मान लीजिए कि कोई पुलिस ऑफिसर है, उस पुलिस ऑफिसर को भी मजिस्ट्रेट साहब के कोर्ट में उसको क्या बनाया जा सकता है, उसको असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर बनाया जा सकता है। अब वहाँ पे कारण दिए हैं कि किस कारण से उनको असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर बनाया जा सकता है, तो यहाँ पे इनके कारण के बारे में बताया जा रहा है कि अगर नॉट वो कौन बन सकता है जो public assistant public not below the rank of the inspector का जो हो सकता है वही बन सकता है। बस यहीं से आपको क्वेश्चन आएगा, यहाँ के पच्चीस के क्लॉज बी से ही आपको क्वेश्चन आएगा, तीसरे के क्लॉज बी से ही आपका क्वेश्चन आएगा कि अगर उनको पुलिस को भी बनाया जा रहा है, अगर असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर बनाया जा रहा है तो किस क्लॉज में डिफाइन किया गया है, तो यहीं पे बी वाले में ही डिफाइन किया गया है। जहां जहां से क्वेश्चन बनेगा वो वो टॉपिक हम टच करते हुए चल रहे हैं। अब ट्वेंटी फाइव ए में डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर की बात कर रहा है कि एक डायरेक्टरेट होगा, वही डायरेक्टरेट क्या करेगा, एक पब्लिक प्रोसिक्यूटर का निर्माण करेगा। ये कब से आया है दोस्तों, तो ये दोस्तों जब आया है तो ये अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार पाँच से इसको क्या किया गया, इसमें इंक्लूड किया गया है। किसको, डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर के बारे में। और यहाँ पे अब इसके क्लॉज को भी थोड़ा सा देख लेते हैं, क्लॉज से भी कभी कभार क्वेश्चन पूछ देता है। यहाँ पे कौन अपॉइंट करेगा, तो यहाँ पे जो अपॉइंटमेंट होगा वो chief justice of the high court के द्वारा अपॉइंटमेंट किया जाएगा जी, और नॉट लेस देन। और यहाँ पे इनके लिए एक्सपीरियंस कितना चाहिए, यहाँ पे इनके लिए एक्सपीरियंस दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी वो डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर बन सकते हैं। और ये किसके अंडर में काम करता है, तो home department of the state के अंडर में काम करता है। इसका जब थर्ड क्लॉज पढ़ेंगे तो ये home department of the state के अंडर में काम करता है। कौन काम करता है, home department of the assistant के अंडर में, तो डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो पच्चीस ए में डिफाइन किया गया है, ये स्टेट के होम मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट हमारा जो चैप्टर आ जाता है, चैप्टर नंबर थर्ड आ जाता है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें पावर ऑफ द कोर्ट्स के बारे में बात किया कि कौन कौन पावर होता है किस किस कोर्ट के पास, तो इसको डील करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सेक्शन नंबर 26 को देखते हैं। Court by which offences are triable subject to the subject to the other provision in this code के बारे में बात कर रहा है। अब इसमें कौन कौन आता है दोस्तों, तो यहाँ पे हाई कोर्ट आता है, देखिए सबके आगे और लगा है, या तो हाई कोर्ट होगा या फिर कोर्ट ऑफ सेशन होगा। और थर्ड में बता रहा है any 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 other court by which other of such offence is shown in the first schedule of the triable. जिस फर्स्ट शेड्यूल में बताया गया है कि किसके द्वारा ट्राइबल किया गया। मैंने आपको वो शॉर्टकट दिया था ना, जो कि यहाँ पे सॉप सी बी टी दिया था, S O P C B T. तो यहाँ पे टी वाले में ट्राइबल बाय विच कोर्ट के बारे में बात करता है कि किस कोर्ट के द्वारा ट्राइबल किया जाएगा। या तो हाई कोर्ट ट्राइबल उसको देख सकता है, या तो कोर्ट ऑफ सेशन कर सकता है, या तो फर्स्ट शेड्यूल में मेंशन है कि कौन इस मामले को ट्राइबल करेगा, कौन इस किसके कोर्ट में ये मामले को सुना जाएगा। वही सेक्शन नंबर 26 के बारे में बता रहा है कि हाँ किसको सुना जाएगा, वही चीज यहाँ पे बता रहा है। सेक्शन नंबर 27 की बात करते हैं, jurisdiction in the case of juvenile. अगर जुवेनाइल के द्वारा किसी भी प्रकार का ऑफेंस किया गया है तो वो किसके द्वारा सुना जाएगा, उसमें कौन मामला को डील करेगा। तो यहाँ पे जब ज्यूरिसडिक्शन की हम बात करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों जो एक जनरल क्लॉजेस के बारे में बात कर रहा है, यहाँ पे एक एज दिया है। जब यहाँ पे हम ज्यूरिसडिक्शन जुवेनाइल की बात करते हैं तो जुवेनाइल में अगर सीआरपीसी में डील करते हैं तो यहाँ पे एज दिया है 16 साल दिया है, 16 ईयर। लेकिन जब हम यही जुवेनाइल एक्ट के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे एज 18 साल दिया है। तो 18 ईयर, 18 ईयर कहाँ दिया है, तो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट में दिया है। और हम 16 साल की अगर बात करते हैं तो 16 साल का जो प्रोविजन दिया है ये सीआरपीसी में दिया है। दोस्तों इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि 16 साल का प्रोविजन कहाँ दिया है और 18 साल का प्रोविजन कहाँ दिया। जनरली अगर हम 16 साल का प्रोविजन अगर आपसे एग्जामिनेशन में पूछ रहा है तो मान के चलिएगा कि ये सेक्शन नंबर 27 का ही है और ये किसमें दे रहा है, ये सीआरपीसी में दे रखा है। तो यहाँ पे एक एज लिमिट ही है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और ये जो मामला होगा जुवेनाइल से जो कि ट्राइड कौन करेगा, तो यहाँ पे डायरेक्ट सीजीएम साहब के द्वारा ये ट्राइड किया जाएगा, अन्य किसी के द्वारा नहीं ट्राइड किया जाएगा। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा है court of chief judicial magistrate, court of chief judicial magistrate के द्वारा इसको क्या किया जाएगा, ट्राइड किया जाएगा। इसमें एक 16 ईयर वाला इंपॉर्टेंट है और कौन ट्राइड करेगा तो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के द्वारा ही किया जाएगा। यही इसका इंपॉर्टेंट जिक्स है। बात करते हैं सेक्शन नंबर 28 की, sentences which high court and session जज में पास। कौन सा ऐसा सेंटेंस है जो कि हाई कोर्ट और सेशन जज ही पास कर सकते हैं, अन्य कोई पास नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर जब हम पूरे इसके देखेंगे तो यहाँ पे देखिए इसका जो क्लॉज नंबर 2 है, यहाँ पे क्लॉज नंबर 2 में बताया गया अ सेशन जज और एडिशनल सेशन जज may pass any sentence authorised by law. कोई भी सेंटेंस पास कर सकता है, कौन पास कर सकता है, सेशन जज और एडिशनल सेशन जज जो कि ऑथोराइज्ड बाय लॉ है। But any sentence of death pass by any such जज shall be, shall be subject to confirmation of the high court. अगर इस प्रकार का है कोई चीज, अगर सेंटेंस आपको पास करने के लिए दे दिया गया, आप सेंटेंस पास करिए, लेकिन, लेकिन यहाँ पे एक क्लॉज दिया गया, अगर आप डेथ सेंटेंस पास कर रहे हैं तो उस डेथ सेंटेंस को कंफर्मेशन करवाना पड़ेगा। किससे, हाई कोर्ट से कंफर्मेशन करवाना पड़ेगा। अगर हाई कोर्ट कंफर्म करती है तभी जाके आप डेथ सेंटेंस का एग्जीक्यूशन कर सकते हैं। और ये सीआरपीसी में सेक्शन नंबर 366 में बताया गया है कि डेथ सेंटेंस का कंफर्मेशन करेगा हाई कोर्ट के द्वारा किया जाएगा। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था जो कि मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। ठीक, अब हम बात करते हैं सेक्शन नंबर 29 की। सेक्शन नंबर 29 में सेंटेंसेस विच मजिस्ट्रेट में पास, कौन कौन से सेंटेंसेस हैं जो कि मजिस्ट्रेट के द्वारा पास किए जा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इसके हायरार्की के बारे में आप देख लीजिए कि कौन ऐसा सेंटेंस है जो कि किस मजिस्ट्रेट के द्वारा पास किया जा सकता है, जो कि हमारे एग्जामिनेशन के लिए कभी-कभार ये पूछ देता है कि ये बताइए कि कौन सा सेंटेंस है जो कि किसके द्वारा पास किया जाता है, कितना सेंटेंस कौन, जैसे जेएम फर्स्ट की बात करते हैं, जेएम सेकंड की बात करते हैं, तो ये लोग कितना कितना सेंटेंस पास कर सकते हैं, कोर्ट ऑफ सेशन जो होते हैं वो कितना सेंटेंस पास कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारी बातों को यहाँ पे लिखा हुआ है और उन्हीं सभी बातों के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि सेशन कोर्ट होते हैं, सेशन जज होते हैं, ये कितना सेंटेंस पास कर सकते हैं, कैसे पास करेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे जैसे यहाँ पे लिखा है the court of chief, chief judicial magistrate and pass any sentences authorised by the law. ये कोई भी सेंटेंस पास कर सकते हैं जो ऑथोराइज्ड किया है लॉ के द्वारा। सेकंड में the court of magistrate of first class may pass a sentence of imprisonment for a term not exceeding 3 year. जो ये हैं जो फर्स्ट क्लास है ये 3 साल से, मीन्स कि जो सी, जो फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट है, फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट है, जे एम फर्स्ट साहब है जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास, ये 3 साल तक का सजा पास कर सकते हैं और फाइन not exceeding 10,000, और 10,000 रुपये से ज़्यादा का ये सजा नहीं पास करते हैं। 3 साल और 10,000 रुपये इनके लिमिट में। The court of magistrate of the second class, तो ये 1 साल का पास कर सकते हैं, 1 ईयर, और फाइन ये कितना दे सकते हैं, 5,000 रुपए का ये फाइन दे सकते हैं। नेक्स्ट देखिए the court of, uh, chief metropolitan magistrate shall have power of the court of chief judicial magistrate and the metropolitan magistrate the magistrate of the first class. जो मजिस्ट्रेट क्लास पास कर सकता है वही चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट मीन्स कि चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट भी पास कर सकते हैं। बस यही बात बताया जा रहा है कि कौन कितना सेंटेंस पास कर सकता है और कौन कितना फाइन कर सकता है, पास करता है। सेक्शन नंबर 29 में बस इतना ही बताया गया, इसके अलावा कुछ सेक्शन नंबर 29 में नहीं बताया गया है। ठीक, अब हम बात करते हैं यहाँ पे, क्या कहते हैं, सेक्शन नंबर 30 की बात करते हैं। सेक्शन नंबर 30 में क्या बताया गया, यहाँ पे सेक्शन नंबर 30 में बताया गया है sentences of, sentences of imprisonment in default of fine. कौन सा सेंटेंस इंपोज किया जाएगा अगर कोई फाइन देने में डिफॉल्ट कर देता है, तो कौन ऐसा सेंटेंस है जो कि यहाँ पे इंपोज किया जाएगा। और दोस्तों ये वाला थोड़ा सा टॉपिक जो है ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और जो ये जो सेक्शन भी है ये सेक्शन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यहाँ पे बात किया जा रहा है कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट का। अगर कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट, अगर मजिस्ट्रेट कोर्ट की बात मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पे मजिस्ट्रेट कोर्ट कितना सजा दे सकता है, तो हम यहाँ पे बात करेंगे अगर मजिस्ट्रेट कोर्ट की, तो हम यहाँ पे सी जी एम साहब को लेंगे और फिर यहाँ पे जे एम एफ सी साहब को लेंगे जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास, और फिर यहाँ पे जे एम एस सी साहब को लेंगे जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास। दोस्तों जब हम इसको पढ़ते हैं तो हम सेक्शन नंबर 30 के साथ हमको किसको, किस सेक्शन को रेफर करना चाहिए, तो यहाँ पे section number 65 of Indian penal code को रेफर करना चाहिए, क्योंकि वहीं पे डिफॉल्ट ऑफ इम्प्रिजनमेंट के बारे में बताया गया कि अगर वो फाइन नहीं पे कर रहा है तो कितना डिफॉल्ट सेंटेंस उनको दिया जा सकता है। तो इसको read with section number 65 जरूर करना होगा, क्योंकि यही से इसका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। और जब सी जी एम साहब को सजा देने की पावर कितनी है, तो ये सी जी एम साहब 7 साल का सजा दे सकते हैं। जे एम एफ सी साहब कितना का सजा दे सकते हैं, तो 3 साल का सजा दे सकते हैं। जे एम एस सी साहब 1 साल का सजा दे सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जब आप पूरे प्रोविजन को पढ़ेंगे सेक्शन नंबर 30 के, तो यहाँ पे दिया है मजिस्ट्रेट में empowered to fine authorised by the it has the power of the magistrate section 920 has been passed. तो यहाँ पे ये कितना सेंटेंस दे सकते हैं, जितना इनके पास पावर है उसके एक बट्टा फोर्थ क्या ये सेंटेंस को पास कर सकते हैं। जितना इनको सजा देने की पावर है उसका एक बट्टा फोर ये सेंटेंस को क्या कर सकते हैं, पास कर सकते हैं। किस केस में, डिफॉल्ट के सेंटेंस में। अगर डिफॉल्ट ऑफ फाइन हो रहा है तो ये भी एक बट्टा फोर कर सकते हैं, ये भी एक बट्टा चार कर सकते हैं, और ये भी वन अपान फोर कर सकते हैं। अब सात साल इनको देने की पावर है, सात साल सजा देने की पावर है, तो अगर इसको बारह से हम मल्टीप्लाई कर देते तो चौरासी महीना हो जाएगा ना। अब चौरासी चौरासी गुणे एक बट्टा अगर हम चार करते हैं तो अब जितना होगा अब इतना ये पनिशमेंट इंपोज कर सकते हैं, उससे ज़्यादा ये पनिशमेंट इंपोज नहीं कर सकते हैं। यही बातें सेक्शन नंबर थर्टी में आपको लिखा है। जैसे कि अब यहाँ पे ये इसको इसको गुणा करके काट दिया जाएगा तो यहाँ पे ये कितने महीने आ जाएगा, ये 21 महीने डिफॉल्ट सेंटेंस दे सकते हैं। कौन? सीजीएम साहब अगर किसी भी प्रकार का डिफॉल्ट इनको सेंटेंस देना हो तो ये 21 महीने का डिफॉल्ट सेंटेंस दे सकते हैं। अगर जेएमएफसी साहब की बात करते हैं तो ये 9 महीना का, क्योंकि ये, ये जो तीन साल है इसको मंथ में कन्वर्ट कर दीजिए तो ये छत्तीस महीना हो जाएगा। जैसे यहाँ पे करेंगे तो ये छत्तीस महीना हो जाएगा। जैसे छत्तीस महीना होगा तो इसको मल्टीप्लाई करके हम निकालेंगे तो ये नौ महीना डिफॉल्ट सेंटेंस दे सकते हैं। और यही जीएम फर्स्ट साहब की बात हम करते हैं तो जेएम फर्स्ट साहब भी यही सजा दे सकते हैं, ये भी अपना काट पीट के ये भी तीन महीना सजा दे सकते हैं। अगर एक बाई फोर करते हैं तो ये तीन महीना, तो आप मोटा मोटा लर्न कर लीजिए, इक्कीस महीना का डिफॉल्ट सेंटेंस सीजीएम साहब दे सकते हैं, तीन महीना क्या कहते हैं नौ महीना का जेएमएफसी साहब दे सकते हैं और चार और तीन महीने का और ये साहब दे सकते हैं। कौन? सीजीएम, जेएमएफसी, जेएमएससी साहब दे सकते हैं। ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अगर थोड़ा सा हो जाता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, ये इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा मैं और आपको एक बार बताना चाहता हूँ क्योंकि उसमें थोड़ा सा लग रहा था ज़्यादा वेग हो गया। देखिए सीजीएम साहब को पहले ले लेते हैं, फिर जेएमएफसी साहब को ले लेते हैं, सीजीएम साहब को ले लीजिए, जेएमएफसी को ले लिए और जेएमएससी को ले लिए। दोस्तों कहीं से भी आपका एक मार्क्स कटना नहीं चाहिए, मेरा उद्देश्य यही है। ये सात साल का पनिशमेंट दे सकते हैं, ये तीन साल का पनिशमेंट दे सकते हैं, ये वन ईयर का पनिशमेंट दे सकते हैं। तो कैसे पनिशमेंट देंगे? तो ये एक बट्टा चार पनिशमेंट ही दे सकते हैं। डिफ़ॉल्ट सेंटेंस की बात कर रहा हूं तो डिफ़ॉल्ट सेंटेंस ये भी एक बट्टा चार दे सकते हैं, ये भी एक बट्टा चार डिफ़ॉल्ट सेंटेंस दे सकते हैं। अगर ये सात साल है, साल को अगर हम महीने में कन्वर्ट करेंगे तो बारह सात चौरासी, चौरासी महीना होगा ना, चौरासी गुणे एक बट्टा चार अगर आप करेंगे तो ये कितना होगा, अगर इसको डिवाइड करेंगे तो इक्कीस महीना आ रहा है। मीन्स कि ये इक्कीस महीने का डिफ़ॉल्ट सेंटेंस सीजीएम साहब के द्वारा इंपोज किया जा सकता है। फिर यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये जब आप मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो मल्टीप्लीकेशन करने के बाद यहाँ पे आप छत्तीस छत्तीस गुणे एक बट्टा चार अगर आप कर रहे हैं तो यहाँ पे नौ महीने का ये डिफ़ॉल्ट सेंटेंस प्रोवाइड कर सकते हैं। उसी तरह ये एक बारह महीने, बारह गुणे एक बट्टा चार अगर करते हैं तो तीन महीने का ये डिफ़ॉल्ट सेंटेंस पास कर सकते हैं। सेक्शन नंबर थर्टी का पूरा जिस्ट हमने आपके सामने खोल करके रख दिया और यहीं से क्वेश्चन बनता है। आपको ज़्यादा कैलकुलेशन करने की आवश्यकता नहीं है, ज़्यादा गणित लगाने की आवश्यकता नहीं है, बस ये याद रखिए सीजीएम साहब अगर डिफ़ॉल्ट सेंटेंस देंगे सेक्शन तीस के अकॉर्डिंग इक्कीस महीना, जेएमएफसी साहब अगर डिफ़ॉल्ट सेंटेंस देंगे नौ महीना, अगर जेएमएससी साहब डिफ़ॉल्ट सेंटेंस देंगे तो तीन महीना डिफॉल्ट सेंटेंस देंगे according to section number thirty. इसमें अगर बेयर एक्ट से पढ़ेंगे आपकी दिमाग ना खुल जाएगा तब आप हमसे बताइएगा, इसको पढ़ने में हालत गंभीर हो जाता है कि हाँ क्या क्या कहा है। अब वन बाई फोर्थ का जो कॉन्सेप्ट है वो वन बाई फोर्थ का कॉन्सेप्ट हम आपको दिखा देना है कि कहाँ पे वन बाई फोर्थ के बारे में बताया हुआ है कि वन बाई फोर्थ आप कितना दे सकते हैं। जब सेकंड क्लॉज आप यहाँ पे पढ़ेंगे तो सेकंड क्लॉज में यहीं पे कहीं लिखा होगा कि हाँ वो कितना सेंटेंस दे सकते हैं, वन बाई फोर्थ ही पनिशमेंट को इम्पोज कर सकते हैं। आप लोग इसमें देखिएगा ठीक, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट की। थर्टी फर्स्ट में क्या बात कर रहा है, sentences in case of conviction of several offences in one trial. मान लीजिए सेवरल ऑफेंसेस किया है, जैसे सेवरल ऑफेंसेस में क्या गया, यहाँ पे चोरी कर लिया इसने, डकैती कर लिया इसने, उसने बाद से थेफ्ट भी कर लिया इसने, और उसके बाद से मर्डर भी किसी का कर दिया इसने, रेप भी कर दिया, तो ये क्या हो गया, ये सेवरल ऑफेंसेस हो गया। उसी सेवरल ऑफेंसेस के सेंटेंसेस के बारे में बात कर रहा है सेक्शन नंबर थर्टी वन। बात करते हैं सेक्शन नंबर थर्टी टू में मोड ऑफ कन्फरिंग पावर के बारे में बात कर रहा है कि कौन सा मोड होता है कन्फर करने का, इसको मीन्स कि कन्फर, इसको ये पावर दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा, इसी कन्फरिंग पावर के बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है। तो बत्तीस भी हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Section number thirty power of officers appointed, यहाँ पे पावर ऑफ ऑफिसर्स अपॉइंटेड की बात कर रहा है, ये भी हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बात करते हैं थर्टी फोर की, तो दोस्तों ये थर्टी फोर भी जो है विड्रॉल ऑफ पावर्स के बारे में बात कर रहा है, ये भी हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट हो जा रहा है वो सेक्शन नंबर थर्टी सिक्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जा रहा है। और थर्टी सिक्स दोस्तों इसलिए इंपॉर्टेंट हो रहा है क्योंकि यहाँ पे बताया गया है कि एसपी साहब के पास किसी भी प्रकार का पावर नहीं होता है। वो किसकी पावर का इस्तेमाल करते हैं, जिस प्रकार से जिले में मीन्स कि जो रैंक होता है, कौन रैंक, जो officer in charge of police station का जो पावर होता है, वही पावर का इस्तेमाल एसपी साहब के द्वारा भी यहाँ पे किया जा रहा है, वही दे रहा है। Power of superior officer of police, जो पावर ऑफिसर को होता है, पुलिस ऑफिसर को होता है, वही पावर किसको भी होता है, सुपीरियर पावर ऑफ पुलिस को भी होता है। बस थर्टी सिक्स आपको यही बेयर एक्ट सेंट्रिक ही आपको रखना है। अब इसमें कोई ऐसा चीज़ नहीं जो कि इंपॉर्टेंट आपके लिए होगा। अब दोस्तों अब आ रहा है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन जिसको हम, जिसके लिए हम लोग यहाँ पे बैठे हैं, और चैप्टर फाइव है हमारा, जिसमें अरेस्ट ऑफ पर्सन्स के बारे में बात किया जा रहा है। कौन पर्सन है, किसको अरेस्ट करेगा, किस प्रकार से अरेस्ट करेगा, कितना अरेस्ट करेगा, अगर उसमें क्या किसी प्रकार का रीजनेबल ऑफेंसेस देखेगा कि किस प्रकार से अरेस्ट करेगा, तो इसको मैं डील करने जा रहा हूँ और इसको आप ध्यान से सुनिएगा, ये आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट। यहाँ पे दोस्तों हम सेक्शन नंबर फोर्टी वन की बात कर रहे हैं। सेक्शन नंबर फोर्टी वन में बात कर रहा है व्हेन पुलिस में अरेस्ट विदाउट वारंट। भाई किस किस मामले में पुलिस जो होती है बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकती है, तो यहाँ पे सेक्सी, सेक्शन नंबर फोर्टी वन के सभी ग्राउंड को मैं आपके सामने डिटेल एनालिसिस करूंगा जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है और यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन बनते हैं। जैसे कि कब वो कर सकता है गिरफ्तार, कब, पहला ग्राउंड है एनी कॉग्निजेबल ऑफेंस, अगर उसके द्वारा किसी भी प्रकार का कॉग्निजेबल ऑफेंस किया जा रहा है तब वो इन्फो उसको गिरफ्तार कर सकता है, या फिर किसी भी प्रकार का रीजनेबल कंप्लेंट, जैसे कॉग्निजेबल ऑफेंस में वो गिरफ्तार कर सकता है। बी में कोई रीजनेबल कंप्लेंट मिल रहा है तब उसको गिरफ्तार कर सकता है, कोई क्रेडिबल इंफॉर्मेशन मिल रहा है तब उसको गिरफ्तार कर सकता है, और साथ साथ रीजनेबल डाउट हो रहा है कि अगर ये आदमी के ऊपर रीजनेबल किसी भी प्रकार का डाउट हो रहा है तो वो क्या करेगा, उस आदमी को भी वो बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकता है, और रीजनेबल कंप्लेंट मिलने पर भी उस व्यक्ति को क्या किया जा सकता है, पुलिस के द्वारा विदाउट वारंट के गिरफ्तार किया जा सकता है। ये सेक्शन नंबर फोर्टी वन हमारा बता रहा है। और सेक्शन नंबर फोर्टी वन हमारे लिए दोस्तों इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी में बताया गया कि किस प्रकार से अरेस्ट किया जाता है, किस प्रकार से किसी को डिटेंशन किया जाता है। अरेस्ट करने में क्या होता है, जैसे हमने किसी को अरेस्ट किया उसका जो फंडामेंटल राइट होता है क्या होता है, वायलेट होता है। उसका आर्टिकल 21 क्या हो जाता है, वायलेट हो जाता है। और जब इसको अरेस्ट किया जाता है तो किस प्रकार का ये ऑफेंस होता है, ये सात साल से less than less than seven year का जो ऑफेंस होता है उसी के बारे में ये होता है और उसी में इसको अरेस्ट किया जाता है। Seven year less than less than सात साल होना चाहिए तभी उसको में कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में अरेस्ट। दोस्तों जो ये अरेस्ट किया जाता है विदाउट वारंट, ये किस लिए अरेस्ट किया जाता है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है? कुछ ना कुछ तो ऑब्जेक्टिव होगा तभी तो किसी को भी विदाउट वारंट ऑब्जेक्ट अरेस्ट किया जाता है। तो दोस्तों इसके पीछे जो ग्राउंड बताया जाता है to prevent the further offences, इसलिए उसको अरेस्ट किया जाता है कि वो फर्दर ऑफेंसेस को न कमिट कर सके, इसीलिए उसको विदाउट वारंट अरेस्ट किया जाता है। दूसरा ये है to proper investigation, proper investigation करने के लिए उसको क्या किया जा सकता है, सेक्शन 41 में उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। इसलिए किया जा सकता है कि मान लीजिए कहीं ऑफेंस किया और ऑफेंस करके भाग गया, कोर्ट ऑफ लॉ को उस व्यक्ति की आवश्यकता है तो भाई पुलिस वाला कहाँ से ढूंढ के लाएगा, इसीलिए क्या करता है प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन के लिए उनको अरेस्ट करके रख लेता है। एविडेंस को टेम्पर ना करे, अगर कोई ऑफेंस किया है वो किसी प्रकार के किसी जिसके साथ ऑफेंस किया है विक्टिम को ये किसी भी प्रकार का टेम्परिंग उसके साथ ना करे, किसी प्रकार का खिलवाड़ ना करे, जो, जो एविडेंस है उसके साथ किसी भी प्रकार का छेड़छाड़ ना करे, इसलिए भी उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। यही इसका ऑब्जेक्ट होता है। और उसके बाद से जो एक्वाइंटेड पर्सन को यहाँ पर क्या किया जाता है, को, को देख सकता है और कोर्ट के सामने अपीयर करने के लिए उसको क्या किया जा सकता है, अरेस्ट किया जाता है। तो यही ग्राउंड बताया गया है। ऑब्जेक्टिव क्या बताया गया है अरेस्ट करने का कि हाँ वो ऑफेंस के साथ जो प्रिवेंट जो मीन्स कि वो दूसरा ऑफेंस ना करे, इसलिए उसको पहले गिरफ्तार किया जाता है। प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो सके इसलिए गिरफ्तार किया जाता है। किसी एविडेंस के साथ वो छेड़छाड़ ना करे इसलिए उसको गिरफ्तार किया जा सकता है। यही और कोर्ट, कोर्ट ऑफ लॉ में प्रस्तुत करने के लिए मीन्स उसको पेश करने के लिए उसको यहाँ पे गिरफ्तार किया जा सकता है सेक्शन नंबर 41 के अकॉर्डिंग। और दोस्तों यहाँ पे ग्राउंड दिया है कि किस किस ग्राउंड में और क्या किस वो गिरफ्तार कर सकता है। जैसे यहाँ पे ग्राउंड आप देखेंगे तो ए बी सी डी करके पूरा ग्राउंड दिया है। ए वाले में क्या कह रहा है, देखिए एक मिनट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे B B B B C D E, ये ए वाला तो यहाँ पे ये हो गया, फिर बी सी डी यहाँ पे हो गया। हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे दिया है कि अगर पुलिस वाले को अगर किसी भी प्रकार से अरेस्ट करना है, सात साल से ऊपर का अगर उसने कोई भी अपराध किया है तो उसे अरेस्ट किया जा सकता है। कब? अगर किसी भी प्रकार का कोई भी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन मिलता है तो उसको यहाँ से गिरफ्तार किया जा सकता है। देखिए क्रेडिबल इंफॉर्मेशन मिलने के बाद उसको गिरफ्तार किया जा सकता है। दूसरा बात है, पोजीशन में अगर उसके पोजीशन में किसी भी प्रकार का स्टोलन प्रॉपर्टी होता है तो भी उसको गिरफ्तार किया जा सकता है। अगर उसके हाथ में किसी भी प्रकार का स्टोलन प्रॉपर्टी होता है तो भी उसको अरेस्ट किया जा सकता है। अगर पुलिस ऑफिसर अपना ड्यूटी डिस्चार्ज कर रहा है, अगर उसमें कोई ऑब्स्ट्रक्शन पैदा कर रहा है, कोई पुलिस ऑफिसर को बाधा डाल रहा है, तो उस समय पुलिस ऑफिसर उनको बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकता है। और आर्मी का कोई भगौड़ा है तो उसको भी पुलिस ऑफिसर गिरफ्तार कर सकता है। अगर किसी भी प्रकार का एक्स्ट्राडिटी, एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी, ट्रीटी है तो उसको भी हम लोग क्या कर सकते हैं, उस व्यक्ति को भी बिना वारंट के हम लोग गिरफ्तार कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट, अगर कोई रिक्वेजिशन आती है, ऊपर से किसी भी प्रकार का कोई रिक्वेजिशन आता है, तो उस रिक्वेजिशन को फॉलो करने के लिए भी हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकते हैं। तो ये इतने ग्राउंड बताए हैं कि कितने प्रकार से आप गिरफ्तार कर सकते हैं, किसको किसको गिरफ्तार कर सकते हैं, कौन सा क्रेडिबल इंफॉर्मेशन होता है, कौन सा रीजनेबल डाउट होता है, कौन सा रीजनेबल सस्पिशन होता है, तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए गिरफ्तार किया जा सकता है। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको आपके लिए एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, सेक्शन नंबर 41 में और सेक्शन नंबर 42 में विदाउट वारंट आप गिरफ्तार कर सकते हैं, विदाउट वारंट आप गिरफ्तार कर सकते हैं, इसमें किसी भी प्रकार की वारंट की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये मोटा मोटा आप जान के रखिए, सेक्शन 41 से रिलेटेड जितने भी पॉइंट थे उन सभी पॉइंट को मैंने यहाँ पे डील किया। और दूसरी बात, जो सेक्शन नंबर 42 की बात कर रहा है, यहाँ पे विदाउट वारंट 41 में और 42 में बिना वारंट के आप किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकते हैं अगर इन केसों में वो फॉल कर रहा है तो। और इसके बाद से हम यहाँ पे और देखेंगे कि 41 ए यहाँ पे दिया है। 41 ए में क्या दिया है, यहाँ पर दिया है notice of appearance before police officer. आपको नोटिस दिया जा रहा है विथ ड्यू रिस्पेक्ट, आप आइए पुलिस के सामने उपस्थित होके, लेकिन आप डिसोबे कर रहे हैं, आप नहीं आ रहे हैं, और आपके खिलाफ क्या है, क्रेडिबल इंफॉर्मेशन मिला है, रीजनेबल सस्पिशन है और कॉग्निजेबल ऑफेंस है, लेकिन फिर भी आप नहीं आ रहे हैं, उस दशा में पुलिस ऑफिसर आपको 41 ए के अकॉर्डिंग गिरफ्तार कर सकती है। ठीक, 41 बी में क्या दिया है, यहाँ पे दिया है procedure of arrest and duty officer making arrest. अगर कोई भी पुलिस ऑफिसर किसी को भी अरेस्ट करने जा रहा है तो वो कैसे जाएगा, उसके जो वो वर्दी पहन के जाएगा उस वर्दी पे उसका नेम स्लिप होना चाहिए, जैसे उसका नाम जो भी होगा वो एक्यूरेट होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए और विजिबल होना चाहिए। ठीक, और जैसे ही अरेस्ट करेगा उसके साथ साथ एक मेमोरेंडम को भी प्रिपेयर करेगा। और procedure of arrest, duty of arresting time, वो जितना भी गाइडलाइन दिया गया है अरेस्ट करने का कि किस प्रकार से अरेस्ट किया जा सकता है, उन सभी गाइडलाइन को फॉलो भी करेगा कि हाँ इसी प्रकार से हम अरेस्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पे मैं case law आपको बताना चाहूँगा, Joginder Singh versus state of UP का मामला आया था उन्नीस सौ चौरानवे का, और साथ साथ D K Basu versus state of Bengal का मामला आया था, वेस्ट बंगाल का मामला आया था। इसमें गाइडलाइन पेश किया गया था कि अगर किसी भी व्यक्ति को हमें अरेस्ट करना है तो किस तरह से हम अरेस्ट करेंगे। तो ये 41 बी में वही बताया जा रहा है कि अगर आप क्लियर आइडेंटिफिकेशन आप शो करेंगे, आपका नाम वहाँ पे उस आइडेंटिफिकेशन पे दिखना चाहिए, आप प्रॉपर ड्रेसअप होंगे, पूरा वर्दी में होकर के अरेस्ट करने जाएंगे। अगर बिना वर्दी के आप अरेस्ट करने जाएंगे, पता चलेगा वो राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का एक्सरसाइज करके आपको पीट पाट के खुदे भाग जाएगा, तो आप कहेंगे कि हम तो अरेस्ट करने गए थे। नहीं, तो आपको with due care and caution के साथ जाना है और प्रॉपर ड्रेस अप होके जाना है और अपना बैच आईडी कार्ड जो भी होगा आपको लेकर के जाना है अरेस्ट करने। 41 बी में ये बातें बताई गई हैं। बात करते हैं 41 सी के बारे में। तो 41 सी में दोस्तों यहाँ पे कंट्रोल रूम के बारे में बात करता है। कंट्रोल रूम कहाँ होना चाहिए, ये ऐसे ही एग्जामिनेशन में आपसे पूछेगा। कंट्रोल रूम की बात करते हैं तो कंट्रोल रूम कहाँ होगा, एक तो आपका स्टेट में होगा और एक डीएम कार्यालय, एक स्टेट में होगा और एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के सामने होगा कि हम आज इन इन व्यक्तियों को हम लोगों ने क्या किया, अरेस्ट किया है। 41 सी आपने देख लिया, 41 डी देख लिया यहाँ पे, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। 41 डी यहाँ पे दे रहा है right of arrested person to meet an advocate of his choice during interrogation. जब इंटरोगेशन होगा तो उसको अपने पसंद के वकील से मिलने का राइट दिया जाएगा। ये कहाँ फंडामेंटल राइट है, ये कहाँ पे दिया है, आर्टिकल नंबर 22 सब क्लॉज 1 में ये बात प्रोवाइड की गई है। आप इससे कोरिलेट करके पढ़ेंगे तब आपको मजा आएगा और यही प्रॉपर वे भी होता है स्टडी करने का। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर 42 में, जितना 41 से रिलेटेड डाउट था उन सभी डाउट को मैंने यहाँ पे क्लियर करने का आपको कोशिश किया, जो कि ये दोस्तों रैपिड रिवीजन मैं लेकर के आ रहा हूँ और रैपिड रिवीजन में इसी तरह पढ़ा जा सकता है, नहीं तो पता चलेगा कि 3-4 घंटे का सेशन हो जाएगा और आपके लिए भी समस्या का घर बन जाएगा। हम्म, सेक्शन नंबर 42 में क्या बात कर रहा है, arrest on refusal to give name and residence. अगर वो नाम और पता देने में अगर आनाकानी कर रहा है तो उसको क्या किया जा सकता है, पुलिस के द्वारा अरेस्ट किया जा सकता है। ठीक, ये बात यहाँ पे सेक्शन नंबर 42 में यहाँ पे बता दिएगा। सेक्शन नंबर 43 में क्या बताया गया है, तो सेक्शन नंबर 43 में बताएगा arrest by a private person. क्या किसी प्राइवेट पर्सन के द्वारा भी अरेस्ट किया जा सकता है? तो जी हाँ, बिल्कुल प्राइवेट पर्सन के द्वारा भी अरेस्ट किया जा सकता है अकॉर्डिंग टू सेक्शन 43 में। और उसको अरेस्ट करके क्या करेगा, अपने घर प्राइवेट पर्सन नहीं लेके जाएगा, उसको संबंधित थाने के पास ले जाकर के उसको पकड़वा देगा। क्या मजिस्ट्रेट साहब के द्वारा भी अरेस्ट किया जा सकता है? जी हाँ दोस्तों, सेक्शन नंबर 44 में यही बताया कि मजिस्ट्रेट साहब के द्वारा भी किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट किया जा सकता है। और मजिस्ट्रेट साहब किस तरह से अरेस्ट करेंगे, जब मजिस्ट्रेट साहब अरेस्ट करेंगे तो वो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस किया है, अगर उस प्रकार का किसी, किसी भी प्रकार का उसके ऊपर एलिगेशन लगा है, अगर नाम एड्रेस अगर गलत बताता है तो उस टाइम में भी अरेस्ट किया जा सकता है। अब बात करते हैं मजिस्ट्रेट साहब किस प्रकार से अरेस्ट करते हैं। तो मजिस्ट्रेट साहब की जब हम बात करते हैं तो मजिस्ट्रेट साहब जो कौन-कौन मजिस्ट्रेट साहब हो गए, या तो जुडिशियल मजिस्ट्रेट होंगे या फिर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की बात कर रहा है। यही दो मजिस्ट्रेट अरेस्ट कर सकते हैं। कहाँ कर सकते हैं? अपने लोकल जुरिस्डिक्शन में ये लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं। जुडिशियल मजिस्ट्रेट, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट कहाँ पे कर सकते हैं? लोकल जुरिस्डिक्शन में। किस मामले में ये अरेस्ट कर सकते हैं? तो एनी ऑफेंस में, चाहे वो कॉग्निजेबल मामला हो या फिर नॉन कॉग्निजेबल मामला हो, चाहे वो बेलेबल मामला हो या नॉन बेलेबल मामला हो, ये किसी भी मामले में सेक्शन नंबर 44 के अकॉर्डिंग जेएम साहब के साहब और ईएम साहब के के द्वारा अरेस्ट किसी भी व्यक्ति को किया जा सकता है। ये 44 की कहानी थी। बात करते हैं 45 की। यहाँ पे protection of member member of armed forces and arrested, means कि आर्म फोर्स के मेंबर को यहाँ पे थोड़ा सा सेफ्टी दिया गया है। अगर उनको अरेस्ट कर लिया गया है, अगर उनके ऊपर किसी भी प्रकार की कार्रवाई करनी है तो आपको प्रायर परमिशन लेनी पड़ती है। किसकी? सेंट्रल गवर्नमेंट की। अगर स्टेट का है तो स्टेट गवर्नमेंट की यहाँ पे प्रायर परमिशन लेनी पड़ती है। अब हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट आता है section number forty arrest how made. भाई अरेस्ट अगर हम करेंगे तो किस प्रकार से करेंगे? अब ऐसा तो है नहीं कि हम हम कर रहे हैं अरेस्ट हो जाओ अरेस्ट हो जाओ और वो अरेस्ट होना ही नहीं चाहता है। तो इसके लिए गाइडलाइन पेश किया गया है कि अगर किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट करना है तो किस तरह से उसको हम अरेस्ट कर सकते हैं। तो इस गाइडलाइन को आप देखिए। पहले तो मैं आपको एक केस बत, लॉ बताना चाहता हूं जिसमें उन सभी case law में बताया जाता है, जैसे कि रोशन बीवी वर्सेस जेएस का एक मामला आया था, अरेस्ट how made से रिलेटेड है कि किस प्रकार से आप किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं, तो ये मामला था। और उसके बाद से जो नेक्स्ट हमारे पास केस आता है वो state of Maharashtra versus Christian community of India 2004 का मामला आता है। इसमें भी बताया जाता है कि अगर आपको किसी किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट करना है तो किस प्रकार से आप अरेस्ट कर सकते हैं। ये नहीं कि आपको पहले बल भर कूट दिया जाएगा उसके बाद से अरेस्ट किया जाएगा, नहीं, एक प्रोसीजर स्टेब्लिश किया गया है और उसी प्रोसीजर के अकॉर्डिंग ही आपको क्या किया जा सकता है, अरेस्ट किया जा सकता है। विदाउट प्रोसीजर फॉलो किए आपको अरेस्ट नहीं किया जा सकता है। अगर यहाँ पे महिला है, अगर महिला को अरेस्ट करना है, जैसे कि अरेस्ट करने में आप किसी को पुश और पुल भी कर सकते हैं। अगर आपने ओरल इंटिमिडेशन दिया कि भाई तुमको अरेस्ट हम करने आ रहे हैं, अगर तुम अरेस्ट नहीं होगोगे तो मैं क्या करूँगा, तुमको पुश और पुल मीन्स कि दौड़ा करके धक्का दे करके मैं तुमको पकड़ लूँगा। पहले आपको वर्ड बोलना पड़ेगा कि भाई हम ये अरेस्ट वारंट लेकर के आए हैं, हम आपको अरेस्ट करना चाहते हैं। अगर वो अरेस्ट करने में अपने आप को अरेस्ट करवाने में कानाकूनी कर रहा है, मतलब भागने की कोशिश कर रहा है, अगर वो उसके कंडक्ट से पता चल जा रहा है आपको कि अच्छा अब ये भागने वाला है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप तुरंत उसके ऊपर फोर्स भी यूज़ कर सकते हैं, पुश एंड पुल भी उसको दौड़ा करके पकड़ भी सकते हैं। और यहाँ पे एक और क्लॉज दिया है कि अगर जिस घर में अगर आप जा रहे हैं अरेस्ट करने, अगर वहाँ पे अगर कोई पर्दा नसीब महिला है तो उसको उसका पर्याप्त टाइम देंगे जिससे कि वो क्या कर सकते हैं। सेक्शन नंबर 47 में ये बात बताई गई है कि अगर कोई पर्दा नसीब महिला है, अगर आप अरेस्ट करने जा रहे हैं, उसमें तो दौड़ा धूप के पकड़ लेंगे, लेकिन search of place entered by person sought to be arrested, अगर इस तरह से आप अरेस्ट करने जा रहे हैं तो अगर वो किसी के घर में जा करके छिप जाता है तो आप क्या कर सकते हैं, छिपा होने का अगर आपको पता चल जाता है कि हाँ इस घर में छिपा हुआ है, तो उस घर के आप मालिक से आप बात करेंगे कि हाँ उसको अरेस्ट कराने में आप मेरी मदद करो। अगर वो मदद करने के लिए तैयार है, अगर वो अंदर से दरवाज़ा लॉक कर लिया, कौन जो अरेस्टेड, जिसको अरेस्ट होना है वो अरेस्ट दरवाज़ा बंद कर लिया है अंदर से, तो आप क्या कर सकते हैं, सिंघम वाला स्टाइल लगवा सकते हैं, दया दरवाज़ा तोड़, यहाँ पे दरवाज़ा तोड़ करके भी आप क्या कर सकते हैं, अरेस्ट कर सकते हैं उसको।
और यहाँ पे एक बात और बताई गई है, अगर उस घर में कोई भी पर्दा नसी महिला होगी तो उसको पर्याप्त टाइम दिया जाएगा अपना जगह चेंज करने के लिए। ये नहीं कि महिला को ही जा करके अरेस्ट कर लिया जाएगा, नहीं, इस प्रकार का उसको पर्याप्त टाइम दिया जाएगा। अगर वो पर्याप्त टाइम उसको देने के बाद अगर वो पब्लिक प्लेस में वो महिला नहीं आती है तो वो पर्याप्त टाइम वाली बात यहाँ पे प्रोवाइजो में किया गया है। अब हमारे पास जो आ जाता है सेक्शन नंबर 48 आ जाता है, Pursuit of offender into other jurisdiction. अगर वो किसी दूसरे जुरिस्डिक्शन में भाग गया, अपने जुरिस्डिक्शन से बाहर किसी अदर जुरिस्डिक्शन में चला गया, तो वहां पे भी जा करके पुलिस वाले क्या कर सकते हैं, अरेस्ट कर सकते हैं। 49 में बताया जा रहा है नो अननेसेसरी रिस्ट्रेंट, आप उसके ऊपर किसी भी प्रकार का अननेसेसरी रिस्ट्रेंट नहीं लगा सकते हैं, किसी भी प्रकार का उसके ऊपर बेड़ियाँ नहीं लगा सकते हैं, हथकड़ियाँ नहीं लगा सकते हैं। अननेसेसरी अगर वो शांति से अरेस्ट हो रहा है तो कायदे से आप अरेस्ट करके लाइए, उसको ऊपर हथकड़ी लगाने की कोई आवश्यकता नहीं, उसको रस्सी में बांधने की कोई आवश्यकता नहीं। इस प्रकार का आप कोई भी उसके ऊपर सख्ती इंपोज नहीं कर सकते हैं। बात करते हैं सेक्शन नंबर 50 की। सेक्शन नंबर 50 में बात कर रहा है person arrested to be informed of ground of arrested and of the right of bail. यहाँ पे जैसे ही उसको अरेस्ट कर लिया जाता है तो उसके, उसके बारे में उसको बताया जाता है कि देखो भाई तुमको ये ये अधिकार है, तुमको बेल पाने का अधिकार है, तुम्हें छूटने का अधिकार है। ये किसके द्वारा, ये सभी पुलिस ऑफिसर के द्वारा ये ड्यूटी होता है कि पुलिस ऑफिसर उसको बताए। और ये कहाँ से आया था, जब ये डी के बसु वर्सेस डी के बसु और जोगिंदर कुमार का जब केस आया था तो उसी में ये गाइडलाइन दिया गया था कि जब किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट किया जाता है तो उस व्यक्ति को बताना पड़ेगा पुलिस ऑफिसर को कि देखो ये तुम्हारा ये ये अधिकार है, तुम अपने अधिकार का इस्तेमाल करके क्या कर सकते हो, तुम जेल से बाहर भी आ सकते हो। ठीक, अब इसके बारे में आगे हम देखते हैं 50 ए में क्या देता है, obligation of person making arrest to inform about the arrest etcetera a nominee person. और उससे पूछा जाएगा कि बचवा ये बता दो, अगर तुमको हम लोगों ने अरेस्ट कर लिया तो तुम बता दो तुम्हारे रिश्तेदारी में चाहे तुम्हारे घर में तुम्हारे गार्जियन में हम किसको इन्फॉर्म करें कि हाँ तुमको अरेस्ट कर लिया गया है। अगर 24 घंटे से ज़्यादा अरेस्ट करके पुलिस वाले रख लेंगे तो वो तो प्रिवेंटिव डिटेंशन हो जाएगा, वो तो उसका गिरफ्तारी ही अवैध हो जाएगा, वहाँ पे वाइड हो जाएगा। इसीलिए फिफ्टी ए में पूछ लिया जाता है उसे कि तुम बताओ कि हाँ किसके किसको हम लोग पहले बता दे, तुम्हारे यहाँ तुम्हारे घर पर जाकर के किसको इन्फॉर्म कर दिया जाए कि हाँ तुमको हम लोगों ने अरेस्ट कर लिया है। तो ये एक सेक्शन नंबर फिफ्टी ए में ये बातें बताई गई हैं। देखिए दोस्तों, एक कहानी की तरह से याद कर लेंगे तो ऐसे ही याद रहेगा, जीवन भर याद रहेगा, ये कभी भूलने वाला चीज़ नहीं है। अब सेक्शन नंबर 51 में सर्च ऑफ अरेस्टेड पर्सन, अगर अरेस्ट, अगर हम लोग किसी को अरेस्ट कर लिए तो उसको सर्च भी तो कर सकते हैं। ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ अरेस्ट करके हम ले जा करके जेल में बंद करके रखें, नहीं, उसको हम लोग सर्च भी कर सकते हैं। और सर्च करने का मतलब है कि जैसे ही हम उसको अरेस्ट कर लेंगे तो उसका एक अरेस्ट मेमो तैयार करेंगे और उसके साथ क्या होगा, एक मेमो हम तैयार करेंगे कि हाँ इसके पास से क्या क्या मिला है, इस व्यक्ति के पास से एक चाकू मिला है, एक गन मिला है, एक पिस्टल मिला है और इसके पास से जो जो भी सामान मिला है, तो वो हम सर्च अरेस्ट करने के बाद एक मेमो तैयार करेंगे और उस मेमो उसकी तलाशी लेंगे, उसमें जो जो भी चीज़ उसके पास होगा उस सारी चीज़ों का एक मेमो बनाएंगे और उससे सिग्नेचर करा करके उसको कागज़ पकड़वा देंगे कि देखो भाई बाद में ये ना कहना कि पुलिस वाले ने हमारा ये प्रोडक्ट चाहे हमारा ये सामान चुरा लिया है। इसीलिए ये सीजर बनवाया जाता है, मेमो सीजर बनवाया जाता है अरेस्ट के बाद। सेक्शन नंबर 52 की बात कर रहे हैं यहाँ पे।
Power to seize offensive weapon, अगर ऑफेंसिव वीपन उसके पास से मिलता है तो उसको क्या किया जा सकता है, पुलिस के द्वारा सीज किया जा सकता है। तिरपन में बताया जा रहा है examination of accused by medical practitioner at the request of police officer. यहाँ पे कौन रिक्वेस्ट करता है दोस्तों, यहाँ पे रिक्वेस्ट पुलिस ऑफिसर के द्वारा किया जा रहा है कि क्या करने के लिए, उसका जांच करने के लिए पुलिस ऑफिसर को, पुलिस ऑफिसर के द्वारा यहाँ पे रिक्वेस्ट किया जा रहा है। एसआई या उसके ऊपर के रैंक में होगा तभी वो जांच करेगा, वरना जांच करने से वो मना भी कर सकता है। तिरपन ए यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तिरपन ए में क्या कर रहा है, तिरपन ए में examination of person accused of rape by medical practitioner, अगर कोई रेप विक्टिम है तो उसका भी क्या किया जाएगा, जाँच कराया जाएगा। किसके द्वारा, तो जो, अ, अ, मेडिकल प्रैक्टिशनर होगा उसी के द्वारा जांच करवाया जाएगा, ठीक। और यहाँ पे एक क्लॉज ये दिया है कि विद इन 60 किलोमीटर के रेंज के अंदर, अगर 16 किलोमीटर, अ, रेंज के अंदर अगर कोई अस्पताल नहीं है, चाहे कुछ भी हो, तो उसका एक, अ, क्लॉज दिया है जो हमारे लिए अभी इंपॉर्टेंट नहीं है। बात करते हैं यहाँ पे सेक्शन नंबर 54 की। यहाँ पे दिया है examination of arrested person by the medical officer, examination कराया जाएगा अरेस्टेड पर्सन को एक मेडिकल ऑफिसर के द्वारा, जो मेडिकल ऑफिसर जो सरकारी डॉक्टर होंगे उससे से जांच कराई जाएगी। फिर चौवन ए हमारे पास आ जाता है आइडेंटिफिकेशन ऑफ पर्सन अरेस्टेड, अगर किस प्रकार से उनका आइडेंटिफिकेशन करवाया जाएगा तो ये बात किया जा रहा है। सेक्शन नंबर 9 हम लोग जब पढ़ते हैं दोस्तों, किसका, @iea का, मीन्स की इंडियन एविडेंस एक्ट का सेक्शन नंबर 9 पढ़ते हैं तो उसमें टेस्ट आइडेंटिफिकेशन परेड की बात की जा रही है। यहाँ पे भी आइडेंटिफिकेशन ऑफ पर्सन अरेस्टेड, उसके आइडेंटिफिकेशन को यहाँ पे जांच किया जाएगा। यही बात सेक्शन नंबर 54 ए में यहाँ पे बताई जा रही है। तो ये, ये सारी चीज़ें हमारे लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इसमें क्या-क्या हमको देखना पड़ता है। बात करते हैं सेक्शन नंबर 55 में, 55 में बता रहा है procedure when police officer deputes subordinate to arrest without warrant, कब सबॉर्डिनेट जा करके किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकता है। तो यहाँ पे 55 में यही बता रहा है, जो कि हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों हम उसको छोड़ेंगे नहीं। 55 ए में health and safety of arrested person, यहाँ पे हेल्थ और सेफ्टी को देखा जाता है, किसके अरेस्टेड पर्सन को हेल्थ और सेफ्टी को देखा जा रहा है कि क्या वो स्वस्थ है कि नहीं, उसकी जांच कराई जाती है। 56 में person arrested to be taken before magistrate और office incharge of the police station, means कि मजिस्ट्रेट के सामने उसको पेश करना, पेश किया जाता है कब, विद इन 24 आवर, 24 घंटा के अंदर उसको पेश करना होता है, आने जाने का समय छोड़ करके सेक्शन नंबर 57 में बता दिया है। Person arrested not to be detained more than 24 hour, 24 घंटे से ज़्यादा आप किसी भी व्यक्ति को अगर गिरफ्तार किए हैं तो अपने पुलिस थाने में नहीं रखेंगे। सेक्शन नंबर 58 की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे बात करते हैं पुलिस टू रिपोर्ट एप्रीहेंशन, अगर आपने किसी को भी अरेस्ट कर लिया तो आप एप्रीहेंशन का रिपोर्ट लगाएंगे, कहाँ पे लगाएंगे, तो मजिस्ट्रेट के द्वारा सब मज-, सब डि-, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के यहाँ या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के यहाँ आप बताएंगे कि हाँ हमने इस व्यक्ति को क्या किया है, अरेस्ट किया है। फिर सेक्शन नंबर 59 में discharge of person apprehended, discharge भी कर सकते हैं। किस, किस तरह से आप डिस्चार्ज कर सकते हैं, तो तीन प्रोसेस है, या तो उससे खुद बॉन्ड भरवा करके आप उसको डिस्चार्ज कर सकते हैं, या फिर आप खुद वहीं पे ऑन बेल दे सकते हैं, या फिर special order of a magistrate, या फिर स्पेशल कोई ऑर्डर आ जाता है मजिस्ट्रेट का तब आप उसको यहाँ पे डिस्चार्ज कर सकते हैं। फिर बात करते हैं सेक्शन नंबर 60 की। सेक्शन नंबर 60 में power on escape to pursue and retake, power, power होता है उसको छोड़ने का और पावर टू स्केप, अगर उसके पास उसको छोड़ने का और परस्यू करने का और रीटेक करने का पावर होता है। यहाँ पे सिक्सटी ए में बताया जा रहा है arrested to be made strictly according to the code, means कि यहाँ पे strictly according to the code बताया गया है कि किस प्रकार से आप अगर किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट कर रहे हैं तो उसको अरेस्ट करने का क्या तरीका है, जो, जो तरीका बताया गया है हमारे सीआरपीसी में, क्या आपने उस तरीके को फॉलो किया है उस व्यक्ति को अरेस्ट करने के लिए? अगर जी हाँ, अगर जो भी जोगेंद्र कुमार का केस हो गया, चाहे ललिता कुमारी का केस हो गया, चाहे डीके बसु का केस हो गया, अगर जो उस गाइडलाइन को बताया गया, अगर उस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग आपने अरेस्ट किया है तब तो अच्छी बात है, अगर उस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग आपने अरेस्ट नहीं किया फिर आप गलत किए हैं। ये हर एक जज साहब का काम होता है, जज साहब जो अरेस्ट होता है, जो अरेस्टिव पीपुल होता है, उससे पूछने का ये काम करते हैं। जज साहब के द्वारा खुद किया जाता है कि क्या इस प्रकार से आपको बताया गया था, आपके फैमिली मेम्बर को इन्फॉर्म किया गया था, तो वो कहता है जी सर हमारे फैमिली मेम्बर को इन्होंने इन्फॉर्म किया था, इस तरह से बताया था। तो यही सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे सिक्सटी ए हमको बता रहा है। अब हमारे पास चैप्टर नंबर सिक्स आ जाता है जो कि हमारे लिए एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट। अब हम यहाँ पे चैप्टर नंबर सिक्स में दोस्तों देखते हैं process to compel appearances, means कि कौन सा प्रोसेस होता है जिसमें इसको बुलाने का काम किया जा रहा है, मीन्स कि हाजिर होने के लिए, विवश करने के लिए आदि आदेशिकाओं के बारे में बात किया जा रहा है कि मगर मान लीजिए कि अगर कोई भी व्यक्ति है जो देश का संपत्ति लेकर भाग गया, जैसे विजय माल्या का हम यहाँ पे एग्जाम्पल ले लेते हैं, अगर विजय माल्या है, अगर विजय माल्या को बुलाना है तो किस प्रकार से बुलाया जाएगा भाई, उसको बुलाने के लिए क्या क्या प्रोसेस अपनाया जा सकता है कोर्ट के द्वारा। तो कोर्ट पहले क्या करेगी, उनके खिलाफ समन जारी करेगी। समन पे अगर वो आ जाते हैं तो अच्छी बात है, अगर समन पे नहीं आते हैं तो उनके लिए क्या करेगी, फिर वारंट जारी करेगी। अगर वो भाई साहब वारंट पे आ जाते हैं तो अच्छी बात है, अगर वारंट पे भी नहीं आते हैं तो कोर्ट क्या करेगी, उनके लिए प्रोक्लेमेशन जारी कर देती है। प्रोक्लेमेशन का मतलब होता है उद्घोषणा जारी करना, डुगडुगी पिटवा देती है गाँव में और पंपलेट चस्पा करवा देती है, न्यूज़पेपर में निकलवा देती है, तो ये प्रोक्लेमेशन करा देती है। अगर उससे भी वो नहीं आते हैं तो क्या करती है, अदर रूल रिगार्डिंग प्रोसीजर के बारे में बात कर रहा है कि वो रूल आदेशिकाएं जारी कर देती हैं कि किस प्रकार से उनको कोर्ट में घसीट करके लाया जाएगा। इन्हीं सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे मोटा मोटी बात करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम बात करने वाले हैं जो अरेस्ट किया जाता है, मीन्स कि किसी भी व्यक्ति को कोर्ट ऑफ लॉ में किस प्रकार से बुलाया जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे फॉर्म ऑफ समन्स के बारे में दिया गया, जो कि सेक्शन नंबर सिक्सटी है हमारा। इसमें बताया जा रहा है कि क्या फॉर्म ऑफ समन क्या होगा, अगर किसी भी व्यक्ति को बुलाना है तो किस प्रकार से बुलाया जाएगा। तो जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होगा, जो कोर्ट का जो न्यायिक अधिकारी होगा, वो किस तरह से समन समन जारी करता है, वो समन जारी करेगा राइटिंग में, लिख करके समन जारी करेगा, डुप्लीकेट में जारी करेगा, साइंड बाय प्रिजाइडिंग ऑफिसर, और उस पर क्या होना चाहिए, उस पर उस प्रिजाइडिंग ऑफिसर का साइन होना चाहिए और साथ साथ कोर्ट का सील भी लगा होना चाहिए। और तब उस प्रकार से तब माना जाएगा कि ये समन को क्या कर दिया गया, किसी कोर्ट के द्वारा जारी कर दिया गया। अब समन को दोस्तों अगर जारी कर दिया जाता है कोर्ट के द्वारा तो समन को लेकर के घूमा थोड़े नहीं जाएगा, समन को सर्व करने का कोशिश किया जाएगा कि भाई किस तरह से समन को सर्व किया जाएगा। तो समन को सर्व करने का तरीका सेक्शन नंबर सिक्सटी टू में बताया गया है।
अब समन को किस प्रकार से सर्व किया जाएगा, या तो आप ले जाकर के खुद समन को सर्व करेंगे या फिर स्टेट गवर्नमेंट जो तरीका बताया गया है उस तरीका के अकॉर्डिंग समन को सर्व करवाएगा। सेक्शन नंबर 62 में। सेक्शन नंबर 63 में बताया service of summon on corporate bodies and society. अगर कॉर्पोरेट बॉडी है, अगर कोई सोसाइटी है तो उसको हम लोग समन किस तरह से देंगे। जैसे कोई निगमित निकाय है, अगर उसको हमको समन देना होगा तो किसको हम देंगे, तो वहाँ पे जो जो कॉरपोरेशन में जो वहाँ पे सेक्रेटरी होंगे, जो लोकल मैनेजर होंगे, उनको हम लोग ले जाकर क्या करेंगे, उस समन की कॉपी को दे देंगे। अगर 63 के अकॉर्डिंग अगर कोई समन हमको करना है तो किसको देंगे, यहाँ पे लोकल मैनेजर अगर बैठते हैं, अगर कोई प्रिंसिपल, अगर कोई प्रिंसिपल ऑफिसर होगा तो हम इनको ले जाके वो सर्विस ऑफ समन पकड़वा देंगे और मान लेंगे कि हाँ जो कोर्ट ने समन जारी किया था वो समन का पालन, समन का तामील हो गया। सेक्शन नंबर 64 में बात करते हैं दोस्तों, इसको कभी हमारे पास फुर्सत रहा, चाहे आप लोगों के पास कभी फुर्सत रहा तो इसको हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। ये सीआरपीसी बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, इसको पढ़ करके हमको मजा आ जाता है, इसीलिए मैं इसको बहुत अच्छे से जानना चाहता हूं और आप लोगों को भी बताना चाहता हूं। लेकिन अभी हम क्या बताएं, हम लोगों के पास टाइम नहीं है, एग्जामिनेशन हम लोगों के बहुत करीब है, इसीलिए इसको थोड़ा सा जल्दी जल्दी रैपिड रिवीजन टाइप का मैं लेकर ले रहा हूँ, जिससे कि आप लोगों का एग्जामिनेशन के लिए कवर हो जाए। और अगर यहाँ से आप कवर कर लेते हैं तो मान के चलिए कि आप आगे रहेंगे। किस तरह से आगे रहेंगे, जो अन्य लड़के हैं वहां से उन सबों के साथ आप आगे रहेंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन बार-बार एग्जामिनेशन में पूछा जा रहा है, समन से, वारंट से, प्रोक्लेमेशन से और उसके बाद से अरेस्ट से, इन सभी चीज़ों से क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं और बार-बार लोग गलत करके आते हैं, छोड़ करके आते हैं कि किस सेक्शन में ये सारी चीज़ों के बारे में बताया गया। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका किसी भी प्रकार से यहाँ पे गलत हो। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर 64 में, service when person, service when person summoned can not be found. अगर किसी को सर्विस ऑफ समन देना है, अगर वो व्यक्ति फाउंड नहीं हो रहा है तो क्या करेंगे भाई, अगर उसके हम घर पे जाएंगे और घर पे जाने के बाद क्या करेंगे, वहां पे दरवाजा खटखटाएंगे, दरवाजा खटखटाने के बाद कोई ना कोई फैमिली मेंबर तो वहां पे निकलेगा ही, और अगर वहां से कोई फैमिली मेंबर निकल रहा है तो वहां पे हम जो सर्विस ऑफ समन होगा किसी मेल, किसी मेल को ही हम करेंगे, किसी फीमेल को यहाँ पे सर्विस ऑफ समन हम नहीं करेंगे। अगर कोई फैमिली मेंबर निकल रहा है, अगर घर में से कोई नौकर निकल रहा है उसका, तो क्या हम नौकर को सर्विस ऑफ समन दे सकते हैं? बिल्कुल नहीं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बात कर रहा है मेल मेंबर की बात कर रहा है, एडल्ट मेल मेंबर। वो भी मेल मेंबर कैसा होना चाहिए, एडल्ट मेल मेंबर। यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है कि चौंसठ में किसको हम यहाँ पे सर्विस ऑफ समन देंगे, तो any adult male member of his family को देंगे। उसमें क्या दे देगा कि क्या उसका जो नौकर होगा, जो उसका सर्वेंट होगा, क्या उसमें इंक्लूड होगा? तो जी नहीं, उसका नौकर इंक्लूड नहीं होगा और फीमेल को ये सर्विस ऑफ समन नहीं दिया जाएगा, ये मेल को दिया जाएगा। और सीपीसी में जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पे फीमेल को भी सर्विस ऑफ समन किया जा सकता है। 65 में बात करता है procedure when service can not be affected as before provided. तो ये 65 में यही बात कर रहा है कि सब्स्टिट्यूटेड सर्विस के बारे में बात कर रहा है कि जैसे कि मान लीजिए कि अगर वो नहीं मिला तो उसके उसके दरवाजे पे क्या करेंगे, वो चस्पा हम करवा देंगे, वो कॉन्स्पिशियस प्लेस पे हम उसको सटवा देंगे, वहाँ के लोकल न्यूज़पेपर में निकलवा देंगे कि हाँ इनके खिलाफ क्या हुआ है, समन जारी हुआ है। अगर कोई पेपर में पढ़ता है तो उसको बताए।
सेक्शन नंबर 66 में बात कर रहा है सर्विस ऑन गवर्नमेंट सर्वेंट। अगर कोई भी समन अगर गवर्नमेंट सर्वेंट पे समन करना है तो वो किस प्रकार से होगा, तो ये सिक्सटी, 66 में बताया। 67 में service of summon outside local limits, अगर आउटसाइड लोकल लिमिट्स में समन करना है तो वो किस प्रकार से होगा, ये 67 में बता दिया। 68 में proof of service, proof of service in such cases and when serving officer not process, अगर सर्विस ऑफिसर जो है वो प्रेजेंट नहीं है तब किसके द्वारा यहाँ पे सर्विस करवाया जाएगा समन का। 69 में बताया जा रहा है service of summon on witness by post, अगर देखते, देख ही रहे हैं आप लोग पोस्ट के द्वारा भी सर्विस ऑफ समन किया जा रहा है, बाई पोस्ट हम कुरियर कर दिए, पोस्ट कर दिए, स्पीड पोस्ट कर दिए, अब वो अपना समय से क्या हो जाएगा, वो समन चला जाएगा। तो हम लोग मान लेंगे कि हाँ यहाँ पे पोस्ट मास्टर ला करके हमको दिखा देगा, रसीद दे देगा कि हाँ, जैसे ही रसीद मिल जाएगा तो ऐसे ही मान लेंगे कि हाँ सर्विस हमारा हो गया समन का। अब वारंट ऑफ अरेस्टेड, अगर मान लीजिए कि कोर्ट के द्वारा समन जारी किया गया था, अब भाई साहब समन लेने के लिए इच्छुक नहीं थे, छिप रहे थे, समन आ गया है कोर्ट से, अब वो छिप रहे थे, ना पत्नी को लेने दे रहे थे, जब कोई लेके जा रहा था समन तब पत्नी को भेज दे रहे थे, घर में से किसी मेल एडल्ट मेंबर को भेज ही नहीं रहे थे। अब क्या करेगा, अब कोर्ट अपना हथकंडा, अब अपना हथियार इस्तेमाल करेगा, अब वारंट उनके खिलाफ जारी कर देगा। जब समन पे आप नहीं आ रहे हैं, आप अपना जवाब नहीं दे रहे हैं, तो अब आइए, अब वारंट आपको किया जाएगा। वारंट में क्या होगा, डायरेक्ट आपकी गिरफ्तारी होगी, तो आपका अरेस्ट वारंट वहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। वही form of warrant of arrest and duration के बारे में बताया जा रहा है कि अरेस्ट वारंट यहाँ पे क्या किया जाएगा, जारी कर दिया जाएगा। किसके द्वारा, कोर्ट के द्वारा अरेस्ट वारंट यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। फिर यहाँ पे बात करते हैं सेक्शन नंबर 71 में, power to direct security to be taken. यहाँ पे पावर होता है डायरेक्ट, बेलेबल नेचर का है तो जमानत, यहाँ पे जो जमानती होगा वो वारंट आपका करवा सकता है। अगर जमानत नेचर का है तब वारंटी आपका जमानत करा सकता है, अन्यथा नहीं करा सकता है। तो ये बात सेक्शन नंबर 71 में बताया गया। बात करते हैं सेक्शन नंबर 72 में। 72 में warrant, warrant to whom directed. अब ये वारंट होगा तो ये किसको डायरेक्ट किया जाएगा, कोई ना कोई तो होगा ना। तो ये जो वारंट दिया जाएगा गिरफ्तार करने के लिए, तो दोस्तों ये पुलिस को दिया जाएगा। पुलिस अधिकारी होता है, पुलिस ही वो व्यक्ति होता है जो किसी व्यक्ति को क्या करता है, अरेस्ट करने का कार्य करता है। तो यहाँ पे 72 में पुलिस को दिया जाएगा। 73 की बात करते हैं, वारंट में भी डायरेक्टेड एज एनी पर्सन, जो वारंट होता है क्या वो किसी भी पर्सन को दिया जा सकता है, तो उसके बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है 73 में। अब ये जो वारंट जारी करेगा किसके द्वारा, सीजीएम के द्वारा और मजिस्ट्रेट के द्वारा, मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास के द्वारा यहाँ पे जारी किया जाएगा। तो इसी के बारे में बात करता है। जो, जो इधर उधर भा, जो भाग रहा था उसको ये निर्देश करके अथॉरिटी के द्वारा ये दिया जाएगा। अथॉरिटी कौन होगा, तो यहाँ पे सीजीएम साहब होंगे, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट होंगे और मेट, और मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास के मजिस्ट्रेट यहाँ पे होंगे। 74 में बात कर रहे हैं warrant directed to police officer, किस प्रकार से हम किसी वारंट को पुलिस ऑफिसर के द्वारा डायरेक्ट कराएंगे। यहाँ पे किसी भी प्रकार का रेजु-, रिक्वेजिशन की आवश्यकता नहीं होती। चौहत्तर में, पचहत्तर में बात करते हैं notification of substances of warrants के, वारंट के बारे में बात कर रहे हैं कि किस प्रकार का नोटिफिकेशन आ रहा है। जैसे कि किसी प्रकार का किसी के ऊपर किसी प्रकार का कोई चार्ज लग गया होता है, कोई इन्फॉर्मेशन दे देता है कि तुमको क्या किया जा रहा है, तुमको कोई अरेस्ट करने के लिए आ रहा है, तो वो क्या करता है, वो भागने लगता है, वहाँ से स्केप करने लगता है। तो notification of substances of warrant, तो सबस्टांस लिया जाता है अरेस्ट करने का। सेवेंटी सिक्स में यहाँ पे बात करते हैं person arrested to be to be to be brought before the court without delay, अगर उसको अरेस्ट कर लिया गया है तो बिना डीले किए उसको कोर्ट में ला करके पेश किया जाएगा। सेवेंटी सेवन बताया जा रहा है वेयर वारंट में भी एग्जीक्यूटेड, अगर वारंट जारी कर दिया गया तो उस वारंट को कहाँ पे एग्जीक्यूट किया जाएगा, ये सेक्शन नंबर 77 बता रहा है। 78 बता रहा है वारंट, जो वारंट होगा forward, forward the forward for executive outside jurisdiction, वो आउटसाइड जुरिस्डिक्शन भी उसको वारंट को भेजा जा सकता है। 79 में बात कर रहा है warrant directed to police officer for execution outside jurisdiction की बात कर रहा है कि आउटसाइड जुरिस्डिक्शन में भी क्या किया जा सकता है, इसका प्रोसेस कराया जा सकता है। जैसे एरिया के पुलिस ऑफिसर के पार्टिकुलर वारंट करने के लिए उसको दे दिया जाता है। अब दोस्तों थोड़ा सा हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है सेक्शन नंबर 80। 80 में क्या बताया जा रहा है, जो भी जैसे ईएम साहब होंगे, यहाँ पे तीन लोगों की बात कर रहे हैं, यहाँ पे अथॉरिटी ही बेस्ड हमारे लिए क्वेश्चन बनता है, या तो ईएम साहब होंगे, ये मीन्स की एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट होंगे, या फिर डीएसपी साहब होंगे, डीएसपी साहब की बात कर रहा है, या फिर कमिश्नर ऑफ पुलिस की बात कर रहा है। जब आप यहाँ पे पढ़ेंगे तो यही तीन अथॉरिटी की बात कर रहा है सेक्शन नंबर एट्टी में। Procedure on arrest of person against whom whom warrant issue, किसके, uh, किसके अगेंस्ट वारंट इशू होगा, और तो कौन करेगा, डीएम या तो ईएम करेगा या तो डीएसपी करेगा या तो कमिश्नर ऑफ पुलिस के द्वारा ये कराया जा सकता है। 81 में देखिए procedure by magistrate before whom such person arrested is brought, अगर अरेस्ट कर लिया जा रहा है तो किस प्रकार से उसको लाया जाएगा, ये यहाँ पे सेक्शन नंबर 81 में बताया जा रहा है। सेक्शन नंबर 82 की हम बात करते हैं, proclamation, proclamation for person absconding, अगर वो भाग गया है तो उसको किस प्रकार से कोर्ट में पकड़ कर लाने का कोशिश किया जाएगा, किस प्रकार से उद्घोषणा की जाएगी, तो यहाँ पे उद्घोषणा के बारे में जो कि बयासी में प्रोक्लेमेशन के बारे में बताया जा रहा है, तिरासी में उसको अटैचमेंट, उसकी अगर कोई संपत्ति है तो उसी किसी संपत्ति को क्या किया जाएगा, अंडर सेक्शन 83 उसकी संपत्ति को अटैच कर लिया जाएगा। किसके द्वारा अटैच की किया जाएगा, कोर्ट के द्वारा उसकी संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा। फिर चौरासी में वो क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शंस की बात की जाएगी कि क्लेम एंड ऑब्जेक्शंस कौन यहाँ पे दोस्तों कर सकता है। जैसे मान लीजिए कि उसकी संपत्ति में उसके भाई का भी संपत्ति है तो उसका भाई आएगा और क्लेम करेगा कि अरे साहब उसमें मेरा भी संपत्ति है, मेरी संपत्ति को आप कुर्क ना करिए, मेरे संपत्ति को आप अटैच ना करिए, तो उसकी संपत्ति को वो वहाँ पे छोड़ा जाएगा। फिर चौरासी में claim and objection to attachment के बारे में बता रहा है। सेक्शन नंबर पचासी की जब हम बात करते हैं तो सेक्शन नंबर 85 में यहाँ पे बताया जा रहा है release sale and restoration of attached property, अगर वो नहीं आता है तो उसकी प्रॉपर्टी को क्या किया जाता है, रिलीज कर दिया जाता है, सेल कर दिया जाता है, रिस्टोरेशन कर दिया जाता है। 85 में बताया जा रहा है। 86 में बताया जा रहा है appeal from order rejection application for restraining, restraining of attached property. तो अपील, अपील के बारे में 86 में बताया कि आप अपील कर सकते हैं धारा 86 के अंतर्गत कि अरे साहब हमको पता ही नहीं था कि हमारा, हमको, हमारे ऊपर प्रोक्लेमेशन जारी हुआ, इन्हीं सभी चीज़ों के बारे में बताया जा रहा है।
यहाँ पर दोस्तों हम लोग 87 सेक्शन नंबर 87 को देखते हैं। सेक्शन नंबर 87 में बात कर रहा है issue of warrant in lieu of और इन एडिशन टू समन, उसके बदले में क्या किया जा सकता है? तो उसके बदले में जैसे हम लोग जो भी प्रोसेस ऑफ इशू इस्तेमाल करते हैं तो वो सेक्शन नंबर 204 ऑफ सीआरपीसी में हम लोग इस्तेमाल करते हैं, वहीं से हमारा पूरा ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो ये 204 से आप इसको कनेक्ट करके 87 को पढ़ सकते हैं। 88 में क्या करें, power to take bond for appearances, उससे बॉन्ड भरवाया जा सकता है उसको अपीयर होने के लिए। फिर 89 में हमारा क्या बात कर रहा है, arrest on breach, breach of bond for appearances, उससे ब्रीच अगर उस किसी प्रकार का ब्रीच कर रहा है तो उसे बॉन्ड भरवाया जा सकता है यहाँ पे। फिर 90 में आपका क्या कर रहा है, provision of this chapter generally applicable to summon and warrant of arrest के बारे में बात कर रहा है। दोस्तों यहाँ तक हम रखते हैं क्योंकि ये सेशन बहुत ही लंबा हो जाएगा। अगर आप लोगों की डिमांड होती है तो कल नेक्स्ट सेशन भी मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँगा और लास्ट वो रिवीजन होगा जिसको कि हम लोग रिवीजन करके और एग्जामिनेशन में बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। दोस्तों अभी आपको ये वीडियो 10 मिनट के अंदर मैं यहाँ पे प्रोवाइड कराता हूँ अपने इसी यूट्यूब चैनल पे अंदर। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा और इस पे कमेंट हमें लिख करके ज़रूर बताइएगा कि जो मैंने बताया है, साथ-साथ में जो case law बताया है वो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव था, आपके एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट था। अगर इस प्रकार का कोई चीज़ है तो आप हमें ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों तक इसको शेयर ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि जितने लोग इससे जुड़ेंगे उतना ही मज़ा आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो को वॉच करने के लिए। Thank you.